बहुत नए लड़के भी आएंगे जो होसियार लड़के रहेंगे तो उन लोगों को मस समझना कि हम नहीं बोल रहे हैं हम सबसे इन लोगों से जाला इंट्रेक्ट हो गये हैं मतलब देखो कूलर की अवाज ज्यादा जा रहे हैं इसको बंद करते हैं जैंगे नहीं से नहीं लगवा के एकदाम सुतल रहो दिक्कते नहीं है देखो कहां तक पर रहे थे हम लोग हेलो एसिया पढ़ रहे थे लो सर एसिया पढ़ रहे थे लो बिलकुल सही है पढ़ रहे थे विश्याद पर रहे हैं अब यह में एक बार लगे क्वांट कर लेते हैं कि लरके 16 लरके दिगे हुआ है ठीक है कि आज़ा है यह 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 इस यह बारें पर रहते हैं न दिखो एसीया जीशाद एसीया कि इसको बंदी कर देते हैं तो एक में तो क्लास रिकॉर्ड नहीं होगा अपलोड तो बिल्कुल नहीं होगा यह लिख दे रहा है कि तो जिसका ठूटेगा तो उसके जम्मेदार वो होंगे सब्सक्राइब कर रहा है कि वो उसका जोई नहीं कर पा रहा है वह कौन सब्सक्राइब कर रहा है जिसका नाम अभी आप लिया था वह सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर गया है आगे तर बोल रहा है कि आगे नेट्रों था फस गया था चलो लिखो लिखो इस या के बारे में लास्ट प्वाइंट क्या लिखे हो इसाट परसेंट चन संक्या निवास करती है हां हां लिखो अरब प्राइडीप अरब यह कुछ एरंब प्रािविप लिए отв सुकास अपसे वरा ना प्राइडिप है जो एसी आ महादीप में इस कृप्षै,- जब कोर्स खतम करना है तो तुह प्द्धना होगा अब पढ़ना होगा तो मेहनक्च पढ़ना होगा ठीक है आगे लिखो पॉइंट बना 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 के लिखना लिखो एसिया में एसिया में एसिया में अगला पॉइंट एसिया में एसिया में एसिया में विश्व की सरवाधित जनसंख्या वाला देश चीन है अगला पॉइंट एसिया में शेतरफल की द्रिश्टी से सबसे वरा देश चीन तथा सबसे छोटा देश माल विव है माल विव है हाँ माल विव माल विव एसिया में शेतरफल की द्रिश्टी से सबसे वरा देश चीन तथा सबसे छोटा देश माल विव है एसिया में शेतरफल की द्रिश्टी से सबसे वरा जो है सबसे बड़ा है वो आपका चीन है और सबसे छोटा माल दीस ओर लिखो विसु की सबसे गहरी जील बैकाल जील ऐसिया में इस्ठित है अगला लिखना अगला लिखना बिसुप्ती सबसे बड़ी जील कैप्सियन सागर जील का नाम है ठीक है कैश्पियन सागर कैश्पियन सागर कैश्पियन सागर कैश्पियन सागर एस्या महादेश में इस्थित है ठीक है अब वो से लिखा दिये सबसे उचा पानिक है अब विशु का सरवाधिक समाचार पत्र पहने नीजप्र पढ़ने वाला देश होंग कॉंग है होंग कॉंग है विशु का सरवाधिक क्लास आप ले लिए मुझे पता भी नहीं चला कुछ भी नहीं हो आप लिए सब्सक्राइब देख रहा हुआ है विशु का सरवाधिक समाचार पत्र पढ़ने वाला देश होंग कॉंग है तो लोग ना जानते हैं तो लोग राते में रत जग्या करता है पूंच चलाता है तक जरूर्ट सब लोग में इसका होगा यह सब्सक्राइब नपर पहंचायत देख रहा हुआ है तो रात जैदा हुआ हुआ है तो बात करेगा लिए विशु का सरवाधिक डागर्वाला द ने रून लिक्त वाला देश भारत है एक ouais यह गं दूण मोर दिखो शोड़। लिखो अब अगला लिखो लाल सागर लाल सागर लाल सागर एवं भूमद्य सागर लाल सागर एवं भूमद्य सागर लाल सागर एवं भूमद्य सागर को जोरने वाली नहर को जोरने वाली नहर स्वेज नहर है स्वेज नहर किस दो सागर से आपका जूरती है तो लाल सागर और लाल सागर को जोरती है स्वेज नहर ठीक है आगया जाए ऐसल लेको बिसू में बिसू में बिसू में सिचाइ नहरों सिचाइ इरिगेशन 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 सिचाई नहरों का सबसे बराजाल पकिस्तान में है पकिस्तान में है पस कहानी आपका अफ्रीका आजाओ भाई अफ्रीका परहोगे ना भाई जी सार बिल्कुल सेर सार एसी एतना चल्दी खतम हो गया अफ्रीका देखो क्या करो ना पानी लो एक बोतल पानी अपने आप पास में रखो पीटे जाओ पीटे जाओ नींदाए पीटे नहीं नींदाए जी है सब दीम और सुझत नींदाए बने करेगा लिखो विसु का तुम से कम से कम तब परहाएंगे अभी तुमको तीन वजह तक नो प्रोडूब सर रिकोर्ड तो लिए दिलेगा ने तीन वजह तक पक्का सर इसका डूर्ट जिएगा बस पर उनिस ना जोग्रफिक खतम हो जाएगा आज पर आउनिस है ना प्रोमिस सर प्रोमिस तीन वज तो रहें तीनमेज़ का मेंधर का थी तूसरा उप्र लारका वही मिनमघ तैनि वाज़े तक ना मिनममं कम से कम तसलर का होना चाहिए जो दसलिका फरज्चे तीन वज़े तक हम दस सब्सक्राइब कारें चाहिए हम लेते हैं बिस सुब का दूसरा सबसे बरा महादीद अफरीका है, ठीक है, लिखो, अफरीका एक मात्र महादीप है, अफरीका एक मात्र महादीप है, जिससे होकर, बिसुबच बरीत, करκ बरीत, करक बरीत, अवाजारी मरीद. यह सेर सुबोशावत बरीत, करक बरीत, करक, मकर बरीत. सर विश्वत के बाद, सर विश्वत के बाद, विश्वत बृत करक बृत और मकर बृत गुजरते हैं, ठीक है, अफरीका एक मातर द्यूप है, अफरीका एक मातर द्यूप है, अफरीका एक मातर द्यूप है, महा द्यूप है, जिससे होकर विश्वत बृत करक बृत और मकर ब तो गुजरते हैं ठीक है अब देखो अफरीका की विस्व की सबसे लंबी नदी नील लदी अफरीका महादीप में है अफरीका महादीप में है पिस पिस तरीक में पोले के लिक लिखते लिकते थक जाना तो बोलना भीच के सबसे लंबी नदी नील नदी नील लदी नील लदी अफिका महातेव से गुजरती है कहां नील लदी का गिरती कहां जाके तो लिए ना भुमध्य सागर में गिरती है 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 सहरारेकिस्ता कeter कि अगया जाओ इनुट अफ्रीका की उसन गहास के मैदान ऐसे फ्रीका के उसन लिखवा दिये थे पहले में लिए का दिए को अप्रीका के उसन गहास के मैदान उसन घास भैस agarya as Rabbana सब इम्مपोटेंट है सवाना सवाना और सिटोस्ण फिटोसन गहास के मैदान सिटोण कहाई भान सवाना सवाना अशितोसन कहाई सो मैदान के विल्द कहलाते हैं ठीक आप लिखो लिख लिए है ये तूँसे है अब लइखो मिर्थमें नहीं लिखा लिखा और मिस्टर में मिस्टर में ही व्यक्लसे मिस्टर करने तो मिस्टर में स्वेज नहर है मिस्र में स्वेज नहर है जो लाल सागर को भुमद्य सागर से मिलाती है लाल सागर को तो वो लेगा कि स्वेज नहर कहा है तो मिस्र में किसको मिलाती है तो लाल सागर को भुमद्य सागर बुमर्दि सागर से में इस यह लिख वाइए है इस यह लिख वाइब है इस यह लिख वाइए लिख जा रहा है ऐसना थीदिए बन रहा जो तुझे नाई बन रहे हैं लीक रही है नहीं फूटेगा चलो धिर दिर लिखेंगे यह नील नदी का उद्गामस्थल उदगम अस्थल समझते हो तुक पत्ती जहां सोती है यह सर जाब नील नदी का उदगम अस्थल विक्टोरिया जील है नील नदी का उदगम अस्थल विक्टोरिया जील है नील नदी का उदगम अस्थल विक्टोरिया जील है नील नदी का उद्जम अस्थाल विक्टोरिया जील है ठीक है अब आगे आ जाओ देखो उत्री अमेरिका नेक्स उत्री अमेरिका उत्री अमेरिका लिखो उत्री अमेरिका उत्री अमेरिका विश्व का तीसरा बरा महदीप है उत्री अमेरिका विश्व का तीसरा बरा महादीप है पानी परेगा उसका एडविश्व करते हो ना कुर्स खत्म नहीं हो जाएगा जो नहीं पर एगा का नहीं हो रहा है आपने लिए मेरीका का नाम यह नहीं हो पा रहा है यह नहीं समझ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है सर बड़ी रहा है जल्दी जल्दी रहा है जल्दी जल्दी दोल रहा है इतना धीरे-धीरे कि यहार क्या कोई देगे और किया हम कोई देग आप यह लिखा रहा है नहीं सर्वाइब की बारे में बोल रहे हैं पांच बार तो बोलते हैं कि मैं सॉल्ट हम से जल्दी नहीं होता है अब समझां अब भी तो बोले ना कि टामिंग की बात कर रहे हैं इसके लिए तो प्रेक्टिस होगा ना इसमें परफेक्ट हर सबेट का हर टोपी का चर्सों पॉन सों सम्माना दिए हो जाएगा उत्री अमेरिका का नाम उत्री अमेर अमेरिका का नाम उत्री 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 उसके नाम पर बरा कुछ लिर्का जो लिखी भी दिया होगा तो आपके आप लिखो लिखो उत्री अमेरिका के मूल लिवास्यों में उत्री अमेरिका के मूल लिवास्यों में उत्री अमेरिका के मूल लिवास्यों में रेड इंडियन एस्कीमो और इन्यूट आते हैं इन्यूट वो लेगा कि इन्यूट कहां के निवासी है तो उत्री अमेरिका के पॉपी कलम सब लिकाले हुए है ना यह सर लिख भी रहे हैं लिखो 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 कनाडा की कनाडा की कनाडा की टटिये रेखा की लंबाई विशु में सबसे अधिक है कनाडा की टटिये रेखा की लंबाई विशु में सबसे अधिक है इसकी लंबाई कनाडा की कनाडा की कनाडा की टटिये रेका की लंबाई विशु में सबसे अधिक है इसकी लंबाई दो लाख दो हजार 80 किलो मीटर है दो लाख दो हजार बहुतों को नहीं लिखने आगा होगा आसा ही नहीं मुझे पूर्ण भी सवास है तो हम लिख दें किलो मीटर है कनाडा की टटीय रेखा की लंबाई विशु में सबसे अधिक है इसकी लंबाई 2,280,000 km है ठीक है संजुक्त राज अमेरिका के संजुक्त राज अमेरिका के संजुक्त राज अमेरिका के दच्छिन पूर्वी टर्ट संजुक्त राज अमेरिका के दच्छिन पूर्वी टर्ट पर चलने वाला चक्रवाद पर चलने वाला चक्रवाद हरिकेन आवम टोरनेडो कहलाते हैं हरिकेन आवर टोरनेडो कहलाते हैं ठीक है लिखना ठीक है USA USA United States of America USA बिष्व का सरवाधिक मक्का उत्पादित करने वाला देश है USA बिष्व का सरवाधिक मक्का उत्पादित करने वाला देश है तुम लोग तुम लोग इना गुरूप बनाका पर हो चरपांच लर्का पर हो भाई एड़िशन ले लो आगे इस सब जिन्दगी भर काम देगा जिन्दगी भर काहला तेंशन लेते हो कि अभी यूवर्सिटी जो आगे होता है न जो तीसरा क्लास में फर्स्ट आता था वो च तेंशन होता है लगता है न तुम लोगों के जो फ़र्स्ट आता रहे उसको ज्यादा टेंसले भैक वेंचर से बैंक वेंचर कहने का मतलब वह नहीं है बैक वेंचर कहने का मतलब है जो परसतान है ना और अब वेंचर जब आप पहेंगे ये पॉसमें भी एक सब दात रहा बीच में है चुछी के नेर्टव्ग सुर्फज से लिना ओड़न वad उतरी अमेरिका के उत्री अमेरिका के दिए अधीर काथ Bennett अधी में इूटरी अमेरिका के सिटी में घ्राणड सेंट्रल टर्मिनल से विया ग्रांड सेंटर टेर्मिनल वीशु का सबसे बरा अस्टेशन है वीशु का सबसे बरा अस्टेशन है उत्री अमेरिका का उत्री अकोची लिखवाती है उत्री अमेरिका के नियू आर्क सिटी में ग्रैंड सेंटर टर्मिनल विशु का सबसे बरा अस्टेशन है लिखो अगला आगे बढ़े हैं और यह सेर उत्री अमेरिका के पूर्भी टट पर त्रीए अमेरिका के पूर्भी टट पर लेस्टा गहिं लिख रहें साथ। तक ही लवराई रफ आड़र्टेप्ट लेव मेड़र टेट हनुथ। नल पराम शुथ क्वंवral के बनाने आता ह। और बुलेगा लेवराइड दूर क्यासी जल्धारा गरम थंधा नीट्रल इन में से कोई नहीं थंधा थंदा तीसलिए प्वेशन से क्वेशन मनाओ तो आता है सिर्फ तो क्या बता रहे थे अभी उत्री अमेरिका के पूर्वी टट पर लेवराइड दोड थंदी जल्धारा गल्प अस्ट्रीम गल्प अस्ट्रीम गल्प अस्ट्रीम गर्म जल्धारा एक तो बोलेगा यह गल्प अस्ट्रीम कैसी जल्धारा है तो गर्म जल्धारा गर्म तो गल्प अस्ट्रीम जल्धारा चलती है बाती है बाती है बहती है आगे आजाओ आगे आजाओ आगे आजाओ संसार का सब्सक्राबन बंदग आई तो इसमें लिखा दिये अब लिखो अब लिखो एल्का हालका लिख माते के लिवांते हैं लिखो इरोप मोश से लहो गो गहरो को गी खष्भ झीय कि बॉट के लिए इस जो पहले लिको इस महादीप में इस महादीप में शियालिस देश हैं इस महादीप में इस महादीप में शियालिस देश हैं इस महादीप में शियालिस देश हैं इस महादीप में शियालिस देश हैं एउरोप को प्राइदिपों का प्राइदिप भी कहा जाता है एउरोप को प्राइदिपों का प्राइदिप भी कहा जाता है ठीक है यह से लिखो एउरोप महादीप का एउरोप महादीप का सबसे बरा नगर एउरोप महादीप का सबसे बरा नहर लंदन है एउरोप महादीप का सबसे बरा नगर लंदन है जो टेम्स नदी के चट पर वसा है अब लिखो एउरोप महादीप का सबसे बरा नगर लंदन है जो टेम्स नदी के चट पर वसा है अब लिखो एको फ्रांस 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 सूरा और सुन्द्रियों का देश कहा जाता है फ्रांस को सूरा और सुन्द्रियों का देश कहा जाता है कि मायक बंद् करें लिखो आगे लिखो और बिखाश मायका बंद् काह नहीं कर देश माय रुटि पर लिखो आपके यूरोप के उरोप करें आशा ब लर्कियों को लिखने में प्राओडम नहीं हो रहा ना नो सर अब ठीक है यस सर यूरोप के फिन लैंड को यूरोप के फिन लैंड को जीलो का देश कहते हैं यूरोप के फिन लैंड को जीलो का देश कहा जाता है लिखो इटली को इटली को इटली को इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है इटली को इटली को इटली को इटली को इटली को इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है अगर्ट दीव्हारा Bowl कि एक्रिसी परधान देश न इस इंग्लिस चैनल आ मि Lincoln तो यदिम्स आपड बाकेव पार करता ते फिली है। इडिया मुवी था दिखो ना बार चाह मुझा बूल गया उसके लाड़का छेए यदि दो बने के लिए इंग्लेशनल को पार करता तो फिर फ्लें सलास्ट मेजाता तो पिलें से गिरका मर जाता प्रांस को यूनाइटेड किंग्डम से अलग करता है इंगलीज चैनल फ्रांस को यूनाइटेड किंग्डम से अलग करता है इंगलीज चैनल फ्रांस को इंगलीज चैनल फ्रांस को यूके यूनाइटेड किंडम से अलग करता है ठीक है यूरॉफ का मरीज किसको बोलते हैं किसको बोलते हैं किसका दोस्त बोल रहा है तुर्की को कहते हैं एक जरूब का मरीज तुर्की को कहते है अब रात है तब दोस्त न भूलेगा ओन अधी मेरे तरप तो हम ऐसा बुलत रहता है दर वी बोलता है इस्मस्मक्राइए करो पो नदी को इतली की गंगा कहा जाता है पो नदी को इटली की गंगा कहा जाता है लिखो फरांस की सीन नदी इंगलिश चैनल में गेती है कि फरांस की शीन नदी में इंगलिश चैनल में गरती है इंगलिश चैनल प्रेश को जो बूलें नदी का नामियाया लिखी गाई प्रेम इस नेट्वास लोग मेरा सारा मिरा नहीं सुरा आपके नहीं, अभाक बाद है आई प्रांस की सीन नदी इंगलीज़ चैनल में गिरती है अवाज के लिए नहीं हा रहा है लेफ्ट करके फिर से जॉइन करो सही आ जाएगा लिए अब लाज तक रहें एक को गायब हुआ था और तुप पुखाएंगे फ्रांस की सीन नदी इंग्लीज चैनल में गिरती है देखो डेखो सवाल नहीं पोछेगा लिखो अंटार्टिका एक्विश्न लिखा जेते हैं पर इंपॉर्टेंट तुम्हारे एक्जाम से रिलेट्स खोना नहीं नहीं लोगता हैं हूं कि निखो इंपॉर्टेंट है ये तो इस सब्थेली इंपॉर्टेंट नफ तो अंटाक्तिक लिखो इसमें लिखो भारत ने अंटार्टिक में अपना पहला सूध केंद्र भारत ने अंटार्टिक में अपना पहला सूध केंद्र भारत ने अंटार्टिक में अपना पहला सूध केंद्र दच्छिन गंगोतरी 1983 में स्थापित किया भारत ने अलिटाल्टिक में अपना पहला सोध केंदर भारत ने इतना पराद होगे कि भीयर चुकत अग्जाम के लिए प्रजाओगे केंदर केंदर भारत ने अलिटाल्टिक में अपना पहला सोध केंदर दच्छिन गंगोतरी 1983 मे स्थापितिया 1983 में स्थापितिया जो अब निर्ष्ट होगए है घ्र-फिलिखो 1989 में 1989 इस्वी में दूसरे भारती है सोध मैं केंद्र क्यां रिसर्ष अस्टेशन 1939 इस्वी में दूसरे भारती है स्थापना हुई 1989 में 1989 इस भी में दूसरे भारतिय सोध केंदर मैत्री की अस्थापना हूँ मैत्री की अस्थापना हूँ खीके आगे आगे यह को दचनी अमेरिका दचनी अमेरिका अमेरिका और लगता है कि air हम ने निंदे वाली पर हम नहीं सो इस इतना भुलिए तैनने यहाइगा सब्जी लेकर है सब्जी लेकर हाइगा सब्जी उपाएग बताए है ना वही कि जीगा सार खाने के लिए कुछ रखिये मिर्ची बगेर निंदे आएगा कि पुझे डघ्षीन अमेरिका के ब्राजील में बहने वाली अमेजर नदी अमेजर नदी अमेजर नदी रिखिन अमस्वालीया के ब्राजील में बहने वाली अमेजर नदी बिसु में अपवाह अपवाह मतलत समझते हो बहाव कितना तेज चलता है बहता कितना तेज है अपवाह अपवाह छेतर की द्रिष्टी से पर्थम नदी है अजचीड अमेरिका के ब्राजील में बहने वाली अमेजर नदी बिसु में अपवाह छेतर की द्रिष्टी से पर्थम. अपवाह छेतर की द्रिष्टी से पर्थम नदी है bullying flowing अब अब आगे आजो इको दच्छिन अमेरिका में ब्राजील दच्छिन अमेरिका में ब्राजील सरवाधिक मैगनीज उत्पादन करता है अब इको प्यूमा प्यूमा जानते होगे इसको जानते हो प्यूमा जैगुआर भी जानते होगे जी सर एको प्यूमा एवम जैगुआर दच्छिन अमेरिका का सिकारी जानवर है प्यूमा जैगुआर लिख दियां दोनों चीज़ दच्छिन अमेरिका का सिकारी जानवर है लिखो आगे बढ़े हैं तिसर बढ़े हैं तर्चिन अमेरिका का ब्राजील दच्छिन अमेरिका का ब्राजील विश्व में सरवाधी कौफी उत्पादित करने वाला देश है दच्छिन अमेरिका का ब्राजील विश्व में सरवाधी कौफी उत्पादित करने वाला देश है आओ लिखो जब मैंगिनीज वाला बोले थे प्रोड्यूस करने वाला वो पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है कि सिर्व सौथ अमेरिका में अब लिखो अस्टेलिया देख लेते हैं अस्टेलिया से कुछ इंपोर्टेंट खास नहीं बनता है सबसे चोटा महा देखते हैं अस्टेलिया के सामें लिख लू यह सबसे चोटा है यह सबसे चोटा महा दीप है अब आगे आजाओ लिखो जल मंदल जल मंदल जल मंदल जल मंदल Partными मंदल ज़न परायाद ऑसक्ती तरक इन अधर बहु जल मंदल Websc इए पहलन को छाया तर्क विञत मिठाया बहुत Recogn एअ Hmm जरार सत्या यह जडार्मूपिर व जल मंदल जल मंदल देखता हैँ मंदल पराया त्यूदल पहले पराया तो तेक समर्ण diste चार जल मंडल क्या बुले नहीं एक लिखो चिले के बारे में बस एक ही शॉर्टेस कॉंटिनेंट मतलब सबसे छोटा माधीप है बस बस तरिया के बारे में आपक्या लिख़़ए लिखो संपुर्ण तुम लोग भी पाणी पिलो मैं भी पानी लेकर आओगा मेरा मोतर बंद हो जाए गाई जारा दस हो रहाए थे चेक कर लए अधिम लोग आपस में बात करो आइंगे तुम बोल देंगे जागे अधार है नहीं कि हलो सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप कुई दिक्कत नहों तो ठीक हम कर देंगे कि अभी कर देते तो अभी क्योंकि फ्री हैं फिर आप बूल जाएंगे कि कहां से यह शुरू से कर दिना जरा यह अंटाक्टिका तक बाकि उसके बाद से मने लिए अंटाक्टिका तक जो यह का गुरूप है नो और अनुच कि क्या उदर भी बारिस होता है अब क्या हो गया थोज़र पास्येट हुगे भाइस यार अराम आपर को पास्पाई मता हैं तो छो रहेगा दो लर्का को देखेंगे कि क्लास में हम बता रहें ना उसके लिए कुछ भी कर दी है कि पाइदा तो है मेरे को कुछ तुम पैसा तो दे ही दिए ओफ लेंगे ता 12 करेंगे पांच मिनट फिर पडुटेंगे फिर बात करेंगे मिनल लगतार कोई भी नहीं पर सकता हाथ आपको दर्द करेगा नहीं अब कि क हो खैड़कं जाये जा बहुन हिए भी फंट वो रूक जाएंगे नौट पर आप आप तक पढ़िए आप आज कोसिस कीजिये अभी तो हम खतम कर देंगे को सिस्की जिये कि जोग्रफिभी को खतम करें तो वो तीन बजे चार बजे पांच बजे छो बजे यह ज़िए आपका खतम हो जाता है न तो फिर आपका पॉलटी बचेगा पस यह सिर्ट कर देंगे तो हम कि दिन कि मेरे साथ कब मौका मिलेगा कि दोनों मिलकर बात करेंगे पूरी रात कि इतना अच्छा बात है सब बात करेंगे हम अपने लाइब से जूरी प्रिट्व नहीं होगा पहले एकनोमिक्स कर देंगे पहले अपने लाइब सारी बात हम तुमसर सेर करते रहेंगे बीच बीच में कि तुम्हें बोड ना लगे तुम्हारी एक पॉइंट बताएंगे जानते हो भाई के जैसा एक सब्सक्राइब हो पाईगा अब पॉडिक्शन सब्सक्राइब करने अब और यह इनकीशन वे अपन्स थे चैनले उसलिए पर लेंगे तो नमेंगे तो अज हाई द्मीशन हो सकता है संपूर्ण पिर्थवी का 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 तीन वटा चार भाग तीन वटा चार भाग तीन चौथाई तीन वटा चार भाग तीन वटा चार भाग में ती एकतर परसेंट लगवग ऐसे कर देना तो लगवग जन मंडल का विस्तार है जन मंडल का विस्तार है देखो लिखो महासागरिये जल महासागरिये जल देखो महासागरिये लिख जते है महासागर के जल महासागरिये जल के दो गुन होते हैं महासागरिये जल के दो गुण होते हैं महासागरिये जल के दो गुण होते हैं पहला होता है तापुमान तापुमान उसका तापुमान अग दूसरा होता है लवनता लवनता समझते हो नमकीन, खारा, लवनता अब लिखो लिखो पहले लिखो अगला लिखो फर्स्ट में लिखो महासागर महासागर के सामने लिखो लिखो जल मंडल का वा बराभाग जिसकी कोई निष्टित सीमा ना हो जल मंडल का वा बराभाग जिसकी कोई निष्चित सीमा ना हो निष्चित ऐसे लिखाता है निष्चित निष्चित सीमा ना हो ओसियन कहलाता है तो ओसियन कितने हैं ओसियन जो हैं आपके वो चार हैं और सरी चार जो पांच है ना चार पांच चार में बहुत कंफूजर ओसियन चार हैं आपका पहला है प्रसांत महासागर व प्रसांत महासागर दूसरा आपका ऐसे करके लिखतना अटलांटिक अटलांटिक दूसरा अटलांटिक अ तीसरा जो आपका है वो है हिंद इंडिया हिंद महा सागर और चौथा आर्टिक आर्टिक इतना महा सागर है परसांत के नीचे लिख देना परसांत महा सागर के नीचे लिख देना परसांत महा सागर के नीचे लिख देना फ्लैक इसको करते तें जरा सा वहार मज़ा हैंगा परसांत महासागर के सामने लिखना सबसे बड़ा महासागर अब आगिया जाए दिखो लिखो लिखो और को तक यह समंदर को समुंद्र सरस्प सब्सक्राइब ना है कि अ है है कि सबसे चोटा इस अधिक सबसे चोटा आर्क्टिक आड कर अब लिकूण आगे आएगा तक हुआ सबसे चोटा इसके सामने लिए दो सब से चोटा उस्त में पैसिविंग सगें में अत्लेंटिक ठार्ड में इंडियन वर्च में आर्किक महा सागर्स ते तुह को कुछ नहीं चाहिए लिखो शब्शोड खारी समदर जाल सबंदर इतरर हो लिखो समाननेयटा लिखने नहीं आगा समनेयटा ऑफ से अग्छे में किख लेते हैं प्राया समानिता महा सागर्य जल का ताप मान पांच डिगरी सिल्सियस से पांच डिगरी सिल्सियस से तेटी डिगरी सिल्सियस रहता है समानिता महा सागर्य जल का ताप मान समानिता 24 लड़का लड़का बढ़ केश रहा है जी समानिता महासागरिय जल का थापमान लगभग पांच डिगरी सिल्सियस से तेती डिगरी सिल्सियस के बीच रहता है समानिता आज ही देख लेंगे कि कौन कितना चाहने वाला पढ़ाई को पढ़ना विश्विद्याले से कितना प्रेम है उसको समानिता महासागरिय जल का थापमान लगभग पांच डिगरी सिल्सियस से तेती डिगरी सिल्सियस के बीच रहता है अब लिखो अब लिखो चोड़ो इसम उरा देते हैं इसके वाल कि सब कुछ उरा दिया है सब कुछ उरा दिया है तो हो खत्म हो गया फिर शोब मंदल उरा देते हैं समीर उरा देते हैं जोड़ चार के बढ़ते जाए ज्यादा नहीं हो रहा है सर हमों सब उड़ जाएंगे अरे अरे तो जाएगे तर इंडियन को बोल पढ़ो आज लिखो जो क्लास फोड़ा है जो क्लास फोड़ेगा उसको आज कहा ने खतम करते हैं इस सब आए रहा है जो क्लास फोड़ेगा मुझे छोर कर जो तुम जाओगे डरा पच्पाओगे लिखो लिखो तुम लोग वाज हम खतम पर देते जहीं जए भारत है लिखो भारत का मुझेल यही परने चाहरे थे ना यस सर यही यही इंडियन जियोग्रफी लिखो इसे इसे करके लिखते जाना इसे इसे करके यह पॉइंट बनाते जाएंगे इसे सब्सक्राइब लिखते हैं लिखो भारत का उत्री गोलार्द लिखने नहीं आएगा इसलिए लिखते हैं भारत का उत्री गोलार्द में भारत उत्री गोलार्द में उत्री गोलार्द कहने का मतलब तूरिद्ट कि आठी चार मिन्नत से स्कारण है तो सहींथीρεगी on आरसर्थ दिली बहुत इंप्रेटं से शन्तानवे डिमियिवाइज पूर्वी देशांतर के बीच इस्थित है के बीच इस्थित है लिखो भारत का छेत्र फल भारत का छेत्र फल 32,87,000 लिखो 32,87,000 लिखो अगला आगे बढ़े हैं यास सर्थित है लिखो अगला आगे बढ़े हैं यास सर्थित है लिखो अगला भारत का छेत्र फल तो हो गया छेत्र फल के द्रिश्टी कौन से छेत्र फल के द्रिश्टी कौन से भारत विश्व का छेत्र फल के द्रिश्टी कौन से भारत विश्व का सात्मा सबसे वरादेश है छेत्र फल के द्रिश्टी कौन से द्रिश्टी कौन ऐसे होत है कि द्रिष्टि याइस है कि छेत्रफल की द्रिष्टि ब्रिष्टि बता होता है भारत विशु का सात्मा सबसे बरा देश है जब की जन्चंख्या के द्रिष्टि कौन से या विशु का दूसरा सबसे बरा देश है जब की जन्चंख्या के द्रिष्टि कौन से या विशु का दूसरा देश है जब की जन्चंख्या के द्रिष्टि कौन से भारत विशु का सात्मा सबसे बरा देश है जब की जन्चंख्या के द्रिष्टि कौन से जब की जन्चं या जबकि जनसंख्या के द्रिष्टी कौन से या विसु का विसु का दूसरा सबसे बड़ा देश है अब लिखो छेत्रफल के द्रिष्टी से भारत से सचा बड़े देश है कौन को नहीं लिखवाते हैं लिखो लिखवा दिये है जी के में तो इतो छोर के आगे बढ़िए दूस करना कि दूसरा है त्थी के में है भारत साथमा से आगे बोड़ गया है न इसका यह लिखो भारत का छेत्रफल भारत का छेतर फल संपूर्णबिशु के छेतर फल का वह सर्थ मुझने है। भारत का छेतर फल 2.4-2% जब की जब की इसकी जनसंख्या जब की इसकी जनसंख्या जब की इसकी जनसंख्या संपूर्ण विशु की जनसंख्या का सारे सत्रा परसेंट है जनसंख्या की दृष्टी से विशु की आठ वरे देश हम आपको लिखा दिये हैं भारत का उत्तर से दृष्टी से जनसंख्या जमीर का ब्रेज्टी से ठीक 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 फिर बंगलाद देश से सीमा कितना बना रहा है सब सब लिखवा दिये हैं अब भात का लेशन पॉइंट इंड्रा पॉइंट है इंड्रा पॉइंट है जी से लिखो अगला लिखो लिखो भारत एब हम पकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा है सब्सक्राइब हम पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा है जो पंदरा अगस्ट डेट लिखो अगस्त है Red Cliff Sir C. J. Red Cliff य'Tको लिख दिया है Sir 16V 3749 को Sir C. J. Red Cliff के द्वाया निर्धारित की गई थे निर्धारित ऐसे होता है हर्षीकार देना पर हर्षीकार निर्धारित की गई थे लिको भारत और आगे बरें यास सर भारत और नेपल के मद बारत और नेपाल के मद काली नदी सीमा बनाती है बारत और नेपल को भी नींदाएगा 12 मदे तक परदास कर लोगे बारत से एक पीच्वे नींदाएगा अब आपर दास कर लिये तो फिर नहीं निद आएगा भारत और नेपाल के मद पानी रखे हो ना जी सर्थ पीलो एक अपर सब पीलो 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 अब भी पीकर आय थे सारे बॉस्टन है उठो मत उठो मत पीयो सर्थ पीलो बगल मेक बॉटर पीलो यहां तो पुरा बारिस ही हो रहा है सर्थ चले यह उठों पीलो आई अधर भेजु रहें बहुत अच्छा मौसम बारिस पटना को भी मोसम मिजाज बदल रहा है आज़ा बारिस से का मोसम आया ठंडी आ रहा है पूरा एक बारिस साड़े दस साड़े गारत मेरा यार हस रहा है बारिस की जाए सुने हो या नहीं है नहीं सुने है सर्थ सॉंग है जरूर किसी का यार हसरा होगा तुम्हारे दर अब लिखो अब लिखो भारत और नेपाल के मधी भारत और नेपाल के मधी काली नदी सीमा बनाती है यह इवारत नेपाल के मधी काली न दी सीमा बनाती है भारत और नेपाल लिखने को प्लेक्टिस अब इससे बनावगे तो तीस पेज या पैंटीस पेज लिखना होगा अगडीस लिखना होगा तो उन्हें है भारत और नेपाल के मर्द काली नदी सीमा बनाती है भारत और नेपाल के मर्द काली नदी सीमा बनाती है लिखो पटकाई की पहारिया पटकाई की पहारिया अधे को भागना कोई बिना बोले नहीं हम यही बात बोल रहे हैं कितना लर्का हो 23 ररका हो वीश को हम लेके चलते हैं तीन को हम सोटे है कि तीन सही है कि बाकि कोई भागेगा तपर नहीं भागेगा सिर वÝ बोलकर भागेगा थीख है लिखो पठकाई की पहार यह पठोड़ काई की पहार यह भारत को मैंनुर से अलग करती है लिखनी लिखनी आएगा दिखको कि मैं लेखो मैंन मार कैसे होगा जानते हो मैं जानते हैं बोले से घंब अधार्ण सठी लिखो पटकाई की पहारियां है अलो पटकाई की पहारियां भारत को मेनमार से अलग करती है अगला लिखो लिखो अगला दच्छिन में स्रिलंका भारत से पाक जल संधी पाक जल संधी तथा मननार की खारी द्वारा अलग होती है लिखो पाक जल संधी के बाद क्या बोले एवं मननार की खारी लिखो पाक जल संधी पाक जल संधी तथा मननार की खारी द्वारा अलग होती है मनार की खारी मनार की खारी द्वारा अलग होता है पाक जल डमरू भी कहते हैं अब देखो भारत का मानक समय इलाहाबाद के निकट मिर्जापूर समय इलाहाबाद के निकट मिर्जापूर से गुजरने वाली सारहे देरासी डिगरी पूर्वी देसांतर रेखा को माना गया है मिर्जापूर के नैनी से न सर भारत का मानक समय इलाहाबाद के निकट मिर्जापूर से गुजरने वाली सारहे देरासी डिगरी पूर्वी देसांतर रेखा को माना गया है जो ग्रीन वीच समय से सारहे पांच गहनता आगे है आगे लिखो प्राज से गुजरती है करक रेखा लगवग बहात देखो कुझे के बाद लोग कर डाटा भी आ जाएगा ना राजस्थान गुजरात राजस्थान गुजरात फिर आपका मध्य पर्देश एम पी मध्य पर्देश चोथा 36 गर चोथा 36 गर पात्मा धार खंड लिखना अब बोलेगा कि ना कि निम लिखित में करक रेखा कि निलाच से गुजरती है जार खंड पक्षिम बंगाल पक्षिम बंगाल तिरपुरा और मिजोरम लिखोद पक्षिम अगल तिरपुरा और आठवा मिजोरम मित्र परगमचा जहार मित्र परगमचा जहार लिखिए भारतिये उप महादीप में समलित देश हैं है तर शहीं है लेज़र ईदम थ उगे तो बोल दिनल है उब महादीप हट है जिसे महादीप होता है महादीप जहने का मतलब की समूद्र से सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब बहुत वराई लागत मैं चीए पाकिस्तान बंगला देश नेपाल भुटान अब पूछ सकता है भारत का मानक समय किन किन राजियों से होकर गुजरता है उत्तर पर्देश मदपर्देश पाकिस्तान बंगला देश नेपाल भुटान अब अगला लिखो सरवाधिक राजियों की सिमाओं से लगा राज सरवाधिक राजियों की सिमाओं से लगा राज उत्तर पर्देश है ठीक है लिखे अगला लिखे भारतिय राजियों में गुजरात राज की चट रेखा सरवाधिक लंबी है भारतिय राजियों में गुजरात राजिक रेखा सरवाधिक लंबी है ठीक है अब लिखो नेपाल के साथ नेपाल के साथ अंटाराश्टिय सीमा बनाने वाले राजियों में नेपाल के साथ अंटाराश्टिय सीमा बनाने वाले राजियों में पहला उत्रा खंड दूसरा उत्तर पर्देश फिर लिखना बिहार फिर पच्छिम बंग अरे उपस नहीं दे रहे हैं लिखवा रहे हैं नेपाल के साथ अंतराष्टिय सीमा बनाने वाले राज यह हैं उत्तराखंड उत्तर प्रदेश विहार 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 उसे वाद क्या लिखोंगे पच्छिम बंगाल एवं सिक्किव सिक्टिम हम लिखो आरे ओपसन नहीं दे रहे हैं इतना समाज गहां सर्व समाज ग्यां बंगलादेश के साथ अंतराष्टिय सीमा बनाने वाले राज बंगला देश के साथ अंतराश्य सीमा बनाने वाले राज राज है पच्छिम बंगाल असम मेघाले तिरपुरा एवं मिजोरम पच्छिम बंगाल असम मेघाले पिर पूरा एवं मिजोरम ठीक है ठाके नहीं न यस सर नहीं सर नहीं सर कितना लरका है भी 23 देख लिजी सर पूरा के बाद पूरा के बाद मिजोरम पकिस्तानी सीवा से लगे तीन भारतिय राज्य है पहला राजस्थान गुजरात एवं पंजाब पकिस्तानी सीमा से लगे तीन भारतिय राज्य है राजस्थान गुजरात एवं पंजाब लिखो लेख लिए लिखो लिखो अगला तीन और से तीन और बंगला देश से घिरा राज तिर पूरा है इसा एक एता उस समय सा किता पेज हो गया है ने चाहर ठाहर टाहर मेरे च्वाव मेराच ने सकर्व साथ ऑर्गेर इसा ने स्टियय से पेज्ड यह राजी तयोरा है अगी अगर आगया जो उमंस्मूरत प्रेश्थान चैंट किस्वारतिय आगा देवया से व्लेश्ड यह तेन है कि पर भारत का भावतिक शरूप नियरा बंगला जेयरें और भायदिक को सबस्द के गई जिन ओर से गिरा राजितिर्पूरा है ओँद तैंक स्मक्राइब भाुतिक शरूप भारत का भावतिक स्वरूप लिखो लिखो देश के कुल छेत्र फलके दस दस्वम्लोव साथ परसेंट लिख देदा दस्वम्लोव साथ परसेंट नो सर लिख लेंगे लिख लो देश के कुल छेत्र फलके 10 दस्वम्लोव साथ परसेंट भाग पर उच परबत शर्यनिया उच पर लो नोटिस मत देना दोना किया उसको लगएगा टेजिक फिर तो पूरा इंडियन जोग्राफ चोर जाएगा थो जाने पेडियेफ मद्रिख बने कहा रहा है कि घर पेडियेफ देगे हम नहीं पीडियाग्राने रिकोडिंग ने शार पूरा इंडियन जेखता नहीं है न ह проблемती है को वे अागा यह पूह को डेकता ना है पाथ एक रीकोर्डिंग हुआ प्याय लगता है इसके रिकॉर्ड लेक्षा देश के उच्छ शेत्रफल के 10.7 परसेंट भाग पर उच्छ परबत स्रेनियां है उच्छ परबत स्रेनियां आधा लर्की इसको गलत लिखेगे लिख देना चाहेगे लर्की को अबला समझ लेते हैं ना काते हैं कि आधा लर्की गलत लिखेगी बताओ लर्का प्रेकोचन पूछे सर्भारत को सर्भारत को उप महद्र क्यों कहा जाता है बाही यह तो न पता के भाग देजिए आप बीव बता सकते हैं कि चलो आगे आजाओ हम्वाइए अपर्टेंट इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट सब लिखे उड़ा लिखो आगे आजाओ लिखो की 18.6% 18.6% 18.6% पर पहारिया है 18.6% पर पहारिया है सर यहां पर पहारिया बता रहे उपर कद लिखे हाए हूँ परवत तो वह भी तो मौंटेन है होगा ंवी भी मौंटेन होगा परवत कुनको कहते हैं जो 2000 मीटर से जाना बहा ङुरा हो उसको परवत कहते हैं देखो एक बात हो सकता है उभाई जो पूछे हैं एक बात इसमका हो सकता है एंसर हम कंफर्म नहीं है भारत को उत्महादिप इसलिए कहा जाता होगा कि ये तीन तरफ से सम्मूद्र से उभिरा हुआ रहा है पूरा राइट है सर जो आप बोले ना सर पूरा राइट है एक तरफ से ये जमीन से है तीन तरफ से ये समूद्र से भुरा हुआ है इसलिए इसको बोला जा सकता है पूछा था इस बाइट वहारत को उपमादिप क्यों कहा जाता है जी एस पेपर टू में था सर जो रही होगा जो आप सर बोले ना परवत और पहारी है और ना दिया इसी के करण से बहुत सरी अच्छा है सबसे सबसे बहुत अच्छा दुखत है उपमाई भारत और ये भी इसले भी उपमादिप माना जाता है कि उच्छी हो सब्सक्राइब अगे लिखो अरे सर आप बता रहे थे हूं बताई ना पहले क्या है आप तो पुछे है अभी परवत रहे हैं लिके हैं पर नीसे देखो परवत पहारी में अंतर है राजगीर में पहारी है पर हिमाले पे अचे जो परवत तो दुनों को मॉंटें है कि अलग है वह रिखेंगे वह कुंसूजन है अब को फी अफ्रेशन उसको हाई मांटन मंटन जो वा उपा है है वह दो हजार से उपर पठार हो क्या सर इस सर लेटिव पर पठार किसरा हो कि अ है गया प्रदा अगे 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 तो लिखना है अठारा तो समलोग छे परसेंट पर पहारिया है और तेतालीस परसेंट पर बिस्तरित मैदान का है अब लिखो लिखो अगला लिखो भौतिक रचना तथा धरातल के स्वरूप के अनुसार भारत को पांच भाग को में बाटा गया है भौतिक रचना तथा धरातल के स्वरूप के अनुसार तुम्हेरे पांच दिन क्लास ले लेंगे तो तुम्हेरा कोश्ट को खतम हो जाएगा भारत को पांच भागों में बाटा गया है पहला लिखो उत्री परवतिय मैधान जो गंगा वगेरा है गंग नहीं उत्री परवतिय मैधान उत्री परवतिय मैधान दूसरा फिर लिखना भारत को कितने भागें में बाटा गया था चो भागें पांच भागें दूसाल मैधान दूसरा होता है विसाल मैधान तीसरा जो है उप्राइडी पठार साउथ वाला इलाका इधर इधर भी सत्यसगर वाला भी इलाका आ जाएगा इसमें फिर मरू अस्थलिय परदेश चौथा मरू अस्थलिय परदेश और बोलेगा कि भारत को कितने भागों बाटा गया तो पाथ भागों और पाच्मा जो आपका है समुदर तत्या मैधान लग नहीं रहा है कि बहुत अच्छे से मतलब कि डीप में हम लोग चीजों को देखते जा रहे हैं अच्छे से कि सवाल अब नहीं सवाल बना सकता है कहीं से सर तीसरा क्या लिखता तीसरा लिखें है प्राइबी की पठार अब आगे आजाओ आगे आजाओ अब पहला है उत्तर का प्रबतिय मैदान यह इन है ना पहला इस में लिखो इत्तर का प्रबतिय मैदान तो इसको चार भागों में प्राटा गिया है पहला भाग ट्रांस हिमालय छेतर लिखो ट्रांस लिखके दिखांगे पहले लिखो टौपिक लिखो उत्री प्रवत्य मैदान बाद कुछ ये भागों बाटने थे पहला परेंगे तो फूरा नीचे किजिए तो फूरा नीचे किजिए ना पहला टॉपिक लिखो उत्री प्रवत्य मैदान हो गया हो कि इसके अंतरगत इसके अंतरगत कारा कोरम लगा जासकर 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 मैंने लिखो ट्रांस हिमाले चेत्र इसके अंतरगत कारा कोरम लगा जासकर आदि परवत्यों आती है आधि परवक्त्रेनिया आती है केटू या गॉडविन आस्टीज केटू या गॉडविन आस्टीज कारा कोरम की सरवोच चोटी है जो भारत की सबसे ऊची चोटी है केटू या गॉडविन आस्टीज कारा कोरम की सरवोच चोटी है जो भारत की सबसे ऊची चोटी है लिख लिए ट्रांस हिमाले छेत्र अब आगला लिखो अगला लिखो हिमाद्री अर्थात सर्बोच या जिहद हिमाद्री पहले हम लोग क्या पर रहे हैं पहले क्या पर भायत का भौतिक सो रूफ उसमें पांच भागों में बाटे हैं उत्तर प्रवत्य मैदान फिर विसाल मैदान फिर अपर समूदндर्ट उसमें पर रहें ऊत्तर प्रवत्य मैदान के बारत violा इसकी तो इसके औंटर्गत काराकोरम लद्दाक जासकर आजिए उट्रह सेलेनी आती है फिर देखो फिर हमाद्री अर्था सर्बोच या बिरहत हिमाद्री तो यह हिमाद्री की सबसे उची स्रेंडी है यह हिमाद्री की अब एक मिनत तुम लोग लाइन पे हो लैप्तप को चार्ज को चरहा लेते हैं तुम लोग को एक बार तो जादा कमें पिए इस प्रिज़न हो जाता है तो लोग पानी पीड़ोग तो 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 कितना पॉने पिए अधी थे नहीं आता है यह सर्फ चुका फर्म कौन बहरा है तो का फर्म नहीं आता है से यूएटी का यह सार्सी वी टीक है जलो अगे वर ना तो कले बूद अबडेट काता है नहीं है बहुड हुगा लिखो च्रांस इमाले चे अच्छा बात मी समझाएगा भी लिखा लिक्षी विला काम प्रते है लिखो हिमाद्री अर्थात सर्वोच या ब्रिहद हिमाले लिखो आदे हिमाद्री हिमाद्री अर्थात सर्वोच अर्थात सर्वोच या ब्रिहद हिमाद्री लिखाई दे रहा है जा रहा है जिंगर बोलवा रहा है जिंगर बोलवा रहा है इस हमालाई की सबसे उचीष रेनी है बोलेगा कि हिमाले की सबसें उची सेरी को या बिल्कुल सही बहा है लिको यह ceram लिखए जिया अर्था उंच्छा उचाई च्छाव हजार मीटर है यहमाले की सबसें सुच्छी स्रेनी इसकी औंसत कुझाई 6000 मीटर है कि विस्व की विस्व की सबसे ऊची चोटी एबरेश इसी परवत स्रेनी में इस्थित है एंगला तीसरा नेमबर लिखो तीसरा नमब दूसरा यह थितरा अगला लिखा ना यह तांस हिमाले छेत्र जिसमें आपका काराक वना प्रांस हिमाले छेत्र में लदाक वाला इलाका जासकर यह सर यह सर दूसरा हिमाद्री लिखवा है यह सर अब तीसरा लिखो हिमाचल स्रेनी अर्थात लगू या मद्य हिमाले हिमाचल स्रेनी अर्थात लगू या मद्य हिमाले लिखो इस स्रेनी में पीर पंजाल धौला धर लिखो लिखो मसूरी सर अलावासना का ट्रेनिंग होता है सर मसूरी अधी हिश्री सर डे सर लिखो गउर्ट्रेनिंग हिमाचल में अब आगो, आगे आजाओ, दूरी के बाद के आप शिमला, शिमला, लिको शिमला, कुलू मनाली, सिमला, कुलू, मनाली, मन्सुरी, शिमला, कुलू, मनाली, विसा तो अच्छे सनाम जाने रहे होगे? यह सर, यही पूपा है, मन्सुरी, दारजली, आधी, लगू, हिमाले में ही है, तो बोलेगा, शिमला, यह इन पांचों में नाम जेदेगा, कि मनाली की सिमाले के अंतरगत आता है, यह बाद कर लिको शिमला, कुलू, मनाली, मन्सुरी, दारजली, आधी, लगू, हिमाले में ह है कि अब दिखो लिखो सिवालिक कि इस वालिक यह हिमाले का यह वाले का नभीनतम भाग है दिखो सिवालिक अदना समझ में आए तब बोल ना भागे तर भी पहले बोल देना कि भाया भाग रहे है कि लिखो लिखो कि इस वालिक के सामने यह हिमाले का नभीनतम भाग है नभीनतम भाग है पच्छिम में इसे दून या द्वार कते हैं जैसे देहरा दून अभी ग्वार कि आगे बढ़े हैं हिमाले अच्छिम में पर देख लिखो यह हिमाले का नभीनतम भाग है यह हिमाले का तर लो एलो एलो सर वेलो बोलीन अच्छिर इदर आंदी आगया फोन वी चार्ज नहीं है अंधी आगया तो आपको यहाज आगया देख पहुंजा आगया तर लाइट से ले गई है हमारे यहां तो शाड़े दस बेस से लाइट नहीं है सर्थ पर भी क्लास कर रहे है कि किसी फ्रेंड से महाँ है ना तर मेरे तरफ बिजली वीचमा करिया अंगू डाल लगा है हमारा तरफ भूत आगया है गेटवाप पत्त भूत आगया अरावली की पहारियां राजस्थान राज में है यह सबसे पुरानी चटानों से बनी है हरावली की पहारियां राजस्थान राज में है अंधी आगया है अंधी आएगे अपन घटकन जाएगी अब लोगे आता है पत्ता भी निखलता है अरावली की पहारियां राजस्थान राज में है यह सबसे पुरानी चटानों से बनी है इस पहारी की सबसे उची चोटी माउंट आबू पर इस्थित गुरू सिखर है इसकी उचाहिए सट्रे सबाइस मिटर हाँ है हेलो अपने सर चूटी हेलो चूटी हेलो चूटी हेलो बोले कशाहिए बतरी शरवरान करो चलेगा आदा आए गंता पूता तो कि आरे क्लास आप फूर सकते हैं इसको कोई नोटी पोल्स केड़ेना इजाना करे चाहँ नहीं कोड़ने का इसको डिछ दिदेना मांकी किसी ना देना कि प्शू कोई पिद्या सबसे उची चोटी सबसे उची चोटी माउंट आब पर इस्थित गुरू सिखा रहे है अब लिख लो आगे लिखो आगे लिखो मैकाल बठार कि दिखो मैकाल पठार मैकाल पठार कि छत्तिस सत्तिस गढ़ में आए तक सार हैं इसर्ग गरव में हैं लड़का तो उतना उस्यार वजगी बहाना करका तुम्हारा किसमत कराब है किया कर सकते हैं यार हस रहा है बारीज की जाए यार कम हस तो अब कितना अशे वाई तर्य यह मैं काल पठार किया है मैं काल पठार शट्थिस गर्में पठार का नाम है नाम है अगया जाओ इस निकलती है तो लिखाएंगे नदी के बाइन चलो आगया जो लिखो सथ पूरा कि इसने निकलती है सर सथ नर्मदा नदी में काल पठार के अमर कंटेक उधर से निकलती है इसके पच्छिन से बहाँ ठार के पूरा की पहारिया सथ पूरा की पहारियां सथ पूरा की पहारियां मदपरदेश राज में इस्थित हैं ढ़ी सरोर्व ऑसने पहारियां निल गिरी की पहारियां निल गिरी की पहारियां नादु में है नेलगीरी की पहारी कर दोड़ा बेटा इसकी सबसे उची चोटी डोड़ा बेटा कि में नीलगीरी की पहारी कर दोड़ा बेटा I क乃 से मत्बड़े है कि सब्सक्राइब दोड़ा बेटा नील गिरी के पहारी तमिलाडो में है और इसकी सबसे उची चोटी दोड़ा बेटा है दोड़ा बेटा के सामने लिख लेना कि दच्छिन भारत की दूसरी सबसे उची चोटी दूसरी अब लिखो आगे लिखो आगे लिखो अन्ना मलाई ऐसे लिखो आधना ना मालाई लिखो अन्ना मलाई अन्ना मलाई की पहारी पर इसती दश्क्षं महारत की सबसे उंची चोटी अनय मुदी यह क्οेसित आया थाना सवाल Yes, sir. दच्छिन भारत की सबसे उची चोटी अनय मुधी है. उचाई इसके निटे लिख देना. 26,000 दो आजार चौशाची अन्दी. आजार चौशाची अन्दी. आ गया जो. लिखो. हो गया. लिखो अगला. लिखो भारत के दो दियूप समू है. लिखो. भारत के दो दो समूप है. अब लिखो. पहला लिखो. अंडवान निकोवार दिप्तम. पहला लिखो अंडवान इसको लोगा. अब लिखो. अब लिखो. अब लिखो. अब लिखो. अब लूगा. अब लिखो. अब लिखो. अंडवान निकोवार दिप्तम. अंडवान निकोवार दिप्तम. बंगाल की खारी में इस्थित है. अब लिख रहे हो. अब लिख कोई है. तुचिन कोई निकल गया. अजिट्या अबने अविशेक, अजिट्या अमिट, अंशु जिद्ध्या प्कार्ड, पुशन, मंतु, मुनिका, पूजा, परकास, रज्मिनिस, जिट्टा. अब राच चला के सर्देव राज. रिया, भुधी, एसके, सत्यम, श्रेया, महला सवसक्ती तरण बहुत देज चल रहा है. अच्छी बात, अच्छी बात थे, महला अटितर है कि तक तेसा आगे प्रहता है. अधिको बार दीप समू, बंगाल की खारी में इस्थित है, ठकोगे तो बोलते ना, पानी पीने को लिट शुट्टी देखे. नहीं तो ऐसा नहीं कि भाग जाना. अधिको बार दीप समू, बंगाल की खारी में इस्थित है, जो शेत्रफल की द्रिष्टी से सबसे बड़ा केंदर्शासित पर्देश है. कौन लर्का ऐसा है, जो क्लास रात रात वर किया है, इससे पहले परहा है? हम सर, हम सर, हम सर. हम सर, हम सर. अब लिखो, इंपोर्टन्ट अप्लिव. जो शेत्रफल की द्रिष्टी से सबसे बड़ा केंदर्शासित पर्देश है, ठीके? अब लिखो, इंपोर्ट बलेयर है. है? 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 अब लिखो, इंपोर्टन्ट अप्लिव. सुन्दर बन, जो गंगा का डेलता है, में मैंग्रोब बन पाये जाते हैं. सुन्दर बन, जो गंगा का डेलता है, में मैंग्रोब बन पाये जाते हैं. अब तुन्दर बंद जो गंगा का डेल्टा है में मैंगरोब बन पाये जाते हैं अच्छा सब लरका ना बोलेगा इस बात की सर गल्टी किया आप बिना वपरहा दिये वपरहा दिये कोई अब बता वाँ क्लास में बोलेगा आज क्लास लेंगे लेंगे अब को तुम मैंसर अभी को बोल दिये थे सब जो बोलता है कि बैक अभी सेख लिए मोगता है अभी सेख किया से से कुछ है सर हुआ है असरू एक था हूँ क्या नाम था उसका परदीप को अरे सट्यम परदीप किया सो नंबर लाने वाले को तो छूट गया पूरा जोग रोकिए हाँ भाई फिर टॉप करेंगा है और यू सी यू टीपी हंड्रेट लाएगा लिगो भारत की नदियां पिर भारत की न पृष्ट परदी नाम के नाम नाम से लिखाएगा अब लिखो पहले कैसे कैसे निकना आज तुम को वाम बता दे रहे हैं और उसे तुम धाचा बना लो तुम लोग कैसे लिखो लिखो एसे नदी किसा लिखो नदी फिर ऐसे करके लाइन बना दे फिर लिखो उदगम तुम लिखवाए थे सब्सक्राए नियर्ट में और तापसी है तेस कर देड़ा जो लिखो लिखोड़। लोग बता के लिखना दिखना इस अंगम या मुहाना आप सिंदू लिखवाये तरह सहे इसका लेकर लिखवाये में प्रूंटिन, यह अधित क्यों कि रस्ने आप सिंदू को पर लेकर है इस सर लिखो तो लिखो सतलज यह ने लिखो सतलज सतलज उद्गम के सामें लिखना तिबत के तिबत में मान शुरोवर जील के समिप इस्थित राकस्ताल तिबत में मान शुरोवर जील के समिप इस्थित राकस्ताल तिबत में मान शुरोवर जील के समिप इस्थित राकस्ताल संगम या मुहाना है जो संगम होती है इसकी ब्यास नदी से ब्यास नदी ठीक है भारत लंबाल कितनी है 1500 भारत में 1050 किलो मिटर में आगे आजाओ आगे आजाओ गंगा यम लिखवा दिया ना कि यमुना नहीं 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 लिखो यमुना लिखा बंदर पूंच बंदर पूंच के पच्मित हाल पर इस्थित यम नोत्री हिमानी यम नोत्री भी याद करोगता है यमुनोत्री यमुनोत्री हिमानी संगम कहा होता है पर्याग लिख इलाहाबाद में गंगा नदी अब 1375 किलोमेटर 1375 कि आगे आजाओ लिखो सार्दा सार्दा को लिखो इकाली गंगा के नाम से जाना जाता है इस वो नहीं प्रक्टे रिखो गंड़क लिखो नेपाल गंड़क का उद्गम लिखो नेपाल संगम या मुहाना के सामने लिखो पटना के समीप गंगा नदी इंपोर्टेंट है गंड़क गंड़क का लिखो नेपाल उद्गम नेपाल पटना के समीप गंगा नदी था के नहीं हो ना अब लिखो भारत में 425 भारत में 425 पर दीफ है फिर भी लिखने में क्या पढ़ना खड़ादी पढ़ाई थोरे खड़ादी करता है कि लिखो सर आप सार्दा बोले थे ब्लैक सी मतलब ब्लैक गंगा काली गंग उसके बार में ने लिख सार्दा को बतारी काली गंगा उसके बार में अब आजाओ लिखो लिखो धौली और विस्नु गंगा का संगम कहा उता है गंगा नदी कैसे बनते हुआ हम अब को बतार के इतना अंदर नहीं जाएगा लिख लो धौली और विस्नु गंगा का संगम विस्नु पर्याग में अलकनंदा और पिंडार का संगम कर्न पर्याग में अलकनंदा और पिंडार पहर्चिकार अंस्वाल दार पिंडार कर्न पर्याग में अलकनंदा और अलकनंदा और मंदाकनी का संगम रुद्र पर्याग में अलकनंदा और भागिरत्थी का संगम देव पर्याग में अलकनंदा और भागिरत्थी का संगम वह देव पर्याग में अलो अगर्जा श्रूश्व और विष्णूस से क्या जोट देखो क्या होता है न यह कि इी अलकनंदा अलकनंदा जो है धौली और विस्णु गंगा एक नदी की धारा है धौली और विष्णु गंगा थी दोनों जो है धौली और विस्नु गंगा उत्राखन में जगा है उधर ही उधर है विस्नु पढ़्याग उहां पर मिलती है धौली और विस्नु गंगा तो जब देखो होता क्या है नियम क्या बोलता है जब गंगा नदी के बारे में पर होगे तो नियम क्या बोलता है कि जब बरी नदी मे जब बरी नदी में छोटी नदी आकर मिलेगी तो छोटी नदी का नाम क्या हो जाएगा ट्रिब्यू ट्री लूप्त जैसे यमुना नदी इलाहाबाद में आकर मिलती है तो यमुना नदी उहां पर समाप्त हो जाती है लुए जाती है ना इसा तो गंगा में मिलती है कि जब छोटी नदी में बरी नदी जब छोटी नदी में जब छोटी नदी बह रही है उसमें को छोटा नदी चला गिया तो नाम खत्त जब दो बराबर नदी आपस में आकर मिलती है तो वहां से एक नया नदी का नाम करता है जैसे कि जोनों दो नदी है आकर जब इसका नाम हो जाता है अलक नंदा अलक नंदा तो बोलेगा कि अलक नंदा किन दो नदियों का नाम है संगम के नाम पर परा है तो धौली और विस्नु गंगा अब बोलेगों कि सरी होता कहा है तो ये विस्नु पढ़ियाद क्यों जगा है उहां ठीक है फिर देखो जब दोरों सेम था तो नया आ गया तुम लिखने के पाद दिखो फिर देखो धोड़ी और विस्नु गंगा मिल गई तो अलकनंदा नया नाम आ गया फिर अलकनंदा और पिंडार का संगम होता है तो अलकनंदा और पिंडार का संगम कहां होता है कर्ण पढ़ियाद में कहां होता है कर्ण पढ़ियाद में अब फिर देखो अलकनंदा और मंदाकनी का संगम होता है रुद्र पढ़ियाद में कहां होता है रुद्र पढ़ियाद में अलकनंदा अ लिए उसके बाद इसका नाम क्या पड़ता है गंगादी नाम कैसे परा समझ गये न यह सिर्फ पहले धाली जुटनु गंगा मिलक्त अलक नंदा में अलक नंदा में आकर पिंडार मिल गई कर्ण पढ़ियाग में और अलक रंदा मं दाकनी का संगम रूद्र पढ़ियाग बंगला देश में पदमा के नाम से बहती है गंगा नदी बंगला देश में जमुना के नाम से बहती है गंगा नदी बंगला देश में पदमा के नाम से बहती है वराम उत्रा नदी बंगला देश में जमुना के नाम से बहती है खिक है लिखिए है अलो सब्सक्राइब कि अधार सब्सक्राइब क्लास अप्लोड नहीं होगा तो चुछ भाग जाता है तो कि भागा है वो मिना बताए आजाओ क्या लाश्ट पॉइंट लिखेंगा अब ब्रामपुतर नदी बंगलादेश में यमुना के नाम से बैठती है जमुना नहीं जमुना जमुना है सर आगी आजाओ आगी आजाओ भारत की पर्मुक जीले हैं अब भारत की पर्मुक फिश्विए रहो चुका है से ठीटी इस्टेशिश्ट डल जील बुलर जील बैकाल जील तेसनाग जील तनैनी ताल जील ताल जील देप्टाल जील तांबर जील गोवींद पन्द बलाव लिखा दिया हैं पिर सब लिखा जी आर्टिफिस्यल ले और ऐसे लेकर सब हो गया है भारत में सबसे अधीक उची परिश्टे जील चिलका जील एभी सब को बहुत काम करवाजिए आधा काम करवाजिए गाए चाइड़िक जीुके में जोगराफिक बहुत हुआ था भारत की मिंटी मधिए भारत की मिंटी ऑसमें कई निखवाजिएगा निखो पहला जलोग मिंटी बलैक सोयल है अलुविलियिल सोयल दिशाव जलोड मिंटी यह थिमिए एफिश्य पिपाद की इसिसीए पिए इसके बाद खत्म कर दो मेरे ख्याल से जी सर खत्म आज कर देजी तो फिर जोग्रफी कहानी करता पॉलिटी बचेगा है एसे रेष्ट क्रों प्योज दो रात में के थागा है थागा कोई बात नहीं है कि ऑफ प्युक्ति दो रात में खतम कर देंगे आउसके बाद तो हुआ दो करोगे पानी पीयोगे कि यह सब्सक्राइब को दो में दो ऐसे हैं ठीक है सर कोई बहुत नहीं है कोई बहुत नहीं है दूगंड़ वो तक देना पांस मिनट देचे ना जो जाने को बाद पॉल्टिक खतम हो जागा मैथ को रिपीट कर देजेगा हां अभी याद आया आप बुलेते हर दिए पीडियेगा वन कुस्तन बाने के लिए देटे नहीं है यह सब एक दिन दिये दो दिये थैने को दिनके लिए थे नहीं है नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब दिखने पुरेगा उसर कलेकुलेस का भाइज दिये थे वह सब्सक्राइब कुछ बना कुस्त नहीं बना सोड़ दिये रीजनिंग है और स्टैटिक जीके जीके रिजनिंगर इसमाइक नहीं था सर्हां बास दो मेंड़ दिजिएगा हम पता नहीं है सर आप बोल रहे थे कि 10 नमबर मैं 10 नमबर रिजनिंग और 20 नमबर जीके ऐसे 40 नमबर तो हिंदी इंगलेस भी तो आएगा ना है कि यंदि इंग्लिस से नमबर का वह भी रहे थे इसला दोनों परस आया है बारय नमर का हिंद्य और तिरे नमबर का इंगलिस आ रहा है पच्छेस नंबर और बागी का नमार रहेगा जोग्राफिक नॉमिक्स और हिस्टी प्रटी से मैथ दस नंबर का नहीं है गा मैथ तीन चार पाची नंबर का यह नहीं ज्यादा नंबर का यह था उसे तरह मैं मेंटल लेविट्री जूचेता है न तो कम मार्च हो रहता है पांग से अब हो गया है हाथ को आराम दे दिया है यह से अब आगे बढ़ते हैं फिर आधा घंटा पंतारीश मेंट पर हूं फिर आराम कर दो देखो आराम राम से कितना प्रेज अभी लिखवा दिये हम आप लिखो अच्छे करते हैं आई कांड एक्स्पेंट लिख नहीं तो क्या सर आठ पेज होगिया आठ स्यादा होगिया तरहा है आजाओ लिखो जिसकर बोटा हो माइब आप तरेगा कली ना सर पूलीटी सुच रहे है अगर रातों ख़ज़ेगा तो फिर क्या वोल लो कर रहा है जो रात में जगता है न वहीं इसा बात नहीं दीन में जगने वला भी पड़ता है वही अड़े नहीं भया इतना रात गुआ है अभी सब खाना खा रहा है को तब यस सर दिन किसी का हो सकता है अगर रात किसी का नहीं हो सकता अलूवियल स्वाइल जो ट्रेन चलाता है जो गार्डिंग करता है लेखो यह नदियों द्वारा लाई गई मिठी है इस मिठी में पोटास की बहुलता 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 यह नदियों द्वारा लाई गई मिठी है इस मिठी में पोटास की बहुलता होती है ठीक है लेकिन नाइट्रोजन फास्पोरस एवब हुमस की कमी होती है या भारत की सबसे उपजाओ मिद्रा है या भारत की सबसे कि इस लेकिन लिखना लेकिन नाइट्रोजन फास्पोरस की कमी होती है या भारत की सबसे उपजाओ मिद्रा है या भारत की बोलेगा नाइट्रोजन के बात की सबसे उपजाओ मिद्रा कौन है देखो जानते हो रात में पराते हैं हम रात में मजह आता है परोगी सबसे उपजाओ मिद्रा है ठीक यह जाम घ्री या भारत की लगभग 22 % छत्रफल पर पाई जाती है ये हमीं ठीज भारत के लगभग 22 % छत्रफल पर पाई जाती है मैं लिखना यह डो प्रकार की होती है पहला जो होता है फ़हला जो इसका एक एड़ देखे हो भाईया यह दिवार तूपती क्यों नहीं गया है यह सर्जे के विए सिमन्ट के निकाहस है ग्रेट के लिए तूटेगी कैसे अमुजा सिमन्ट से जो बने है तो अमुजा का नहीं है अधर बांगर में उसादी है हम बांगर में उसादियों बता हुआ है तो मैं बोलूँगा निकलेगी कैसे रात में जो नहीं जागे ते यह बड़ी अच्छी बात कहिए आपने ऐसा निकाल जाएगा सब को के टुजिट को यह अच्छा है गुरू लेकित अच्छा पार मेरी क सब्सक्राइब कि इतना वच्छा फोम बढ़ता है और जिसमें से 3-4 सा बचा एक्टिव होता जो क्लॉस करता है यह कि बताए आवे हम तुम्हें बता है कि हमारे हमारे पास तोटल 206 लरका है मेरे पास कि इतना लरका लिकां बताते हैं देखो विए का 105 से ज्यादा जिसमें क्लास करने वाला लर्का 3864 एक लेकर धर है यह कहां एस यह इतार नहीं है ग्लभाये लेकी इसको फरocyra वोग उसको परना होगा उसको सब्सक्राइब मेरे पास आया होगा शुद्स कुंदेट अब सो अचछा कर खांब को उस तो घुलिए कहा उस एकand अब पूछेगा कि भारी पूछेगा थो ने प्रीवियस पेपर में बहुत हलका था अब भी सजार अपलाई होगा तब भी हलका सवाल पूछेगा नई अब हो सकता है कि जादा हो अगर पर कि आते हैं तो फिर वह भी पढ़ने में दो-तीन में टाम बगता है चार मेना अब बाद में पूछेगा इसका निर्मान वेसाल्ट चट्टानों के तूटने फूटने से होता है काली मिठी के सामने लिखना इसका निर्मान वेसाल्ट चट्टानों के तूटने फूटने से होता है इसका निर्मान बेशाइब चत्तानों के तूतने फूतने से होता है, इसमें iron, chuna, aluminum, magnesium की बहुलता होती है मे मेगनीशियू मेगनीशियू इस मिट्टी को रिग मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है इस मिट्टी को रेगूर मिट्टी के नाम से जाना जाता है कपास की छेती के लिए यह सरवाधिक उपयुक्त होती है कपास की छेती के लिए कपास की छेती के लिए थी तकर बाइक इसना इसनों सुविर्कैन होता है थिद्बाइब निल्टी को डिटी को रेगूर मितिके नाम से भी जाना जाता है कपास की खेती के लिए तरबाधिक उप्योग होती है अता इसे काली कपास की मिठी भी कहा जाता है अता इसे काली कपास की मिट्टी भी कहा जाता है ठीक है लिखो दूसरा फिर लिखो अगला तीसा लिखो यह 15% है अगला लिखो अगला लिखो लाल मिट्टी लाल मिट्टी का लाल रंग लाल मिट्टी का लाल रंग लोग अउक्साइड की उपस्थिती के कारण होता है लाल मिट्टी का लाल रंग लोग अउक्साइड की उपस्थिती के कारण होता है लाल मिट्टी का लाल रंग लव ऑक्साइड की उपस्ठिकी के कारण होता है इस मिट्टी में कपास यहूं दाले बमोटे अनाजों की किर्शी की जाती है इस मिट्टी में कपास जेहूं दालें बमोटे अनाजों की किर्शी की जाती है अब अगला लिखना या अमलिय प्रकिर्टी की मिट्टी होती है किसी को नोट्स मत देना कर दो बहुत मत देना बहुत मत देना इस तुम महनत किया हो तुम लिखते हो कोई सोया है कोई सोया है अब तुम अपनी नीन खराब किये हो को मच्छर दानी लगा के मच्छर में सो रहा होगा वहीं बात हुआना सर जो दगता है रात में वहीं इत्यास अश्ता है लाल मिट्टी के मिट्टी होती है अब लिखो चूना का इस्तेमाल कर लाल मिट्टी की बढ़ाई जा सकती है बढ़ाई जा सकती है अब लिखो लिखो लेटे राइट मिठी लेटे राइट मिठी लेटे राइट मिठी लेटे राइट कुंछ लेटे राइट है एसर लिखो लेटे राइट लिखो लेटराइट मिठी लिखो लेटराइट मिठी चाई लेटराइट मिठी चाई इलाइची एवं काजू की छेती के लिए सरवाधित उपयुक्त होती है लिखो लेटराइट मिठी चाई चाई इलाइची एवं काजू की छेती के लिए सरवाधित उपयुक्त हो गया हूँ अब ही अठारा हो गया थे फिराइट मिठी लेटराइट मिठी चाई इलाइची एवं काजू की छेती के लिए सरवाधित उपयुक्त होती है अब लिखो लिखो अगला टॉपिक कि खत्म अगला कि लिखो अगला मिख हो सब्सक्राइब की कि इस वारत की किरुजिख भी वह पेयगा वे सब्सक्राइब धी गारोज ह़िए रोजर्य व्हांगोज एक दिन चातागा जाही ने भारत कर देंगे तो हम लोग खूस हम भी खूस लिख हो भारत के कुल शेतरफल का ठकना तो बोलना भारत के अच्छे तक मेरा सारे चार सुरुख्या सब देखे आ रहा है इसमें कोई है जो सारे 4 है कि आता है हम जर हम है एक कामन परसेंट आप लेट हो गया च्छों कि नहीं को कोई दिक्कत ने कोई दिक्कत नहों एक आमन परसेंट भाग पर क्रीसी चार परसेंट भाग पर चार परसेंट भूभाग पर चारा गाह परने में मजा रहा है कि बहुत मजा रहा है सब पांसो देकर आई पील दिखते हैं यह तो बहुत कम है कि एकाइस परसेंट भूमी पर बन अब सब्सक्राइब करेंगा इसमें सब कुछ बढ़ाई है तो सब को देखते हैं सब को देखता है जूड़ा कि छलोु कि लेकाइब कि लिखो हेरे में यह हुं उत्पादनोब यह चार हगा मतलब चारा गाह मतलब गाये पालतु जानबर कोच चराने दो उसकोड़ते जारा गाह अब लिखो लिखे गो लेगो-एगो न लिखो लिखो विश्व में गेहुम उत्पादन में चीन के बाद भारत का दूसरा अस्थान है भारत विश्व का 12% गेहुम उत्पादन करता है भारत विश्व का 12% गेहुम उत्पादन करता है देश की कुल किरिसी योग भूमी के लगवग 14% भाग पर गेहूं की खेती की जाती है आगे आजाओ आगे बढ़ें शुट नहीं रहा है न शुर बढ़िए न पर इसे बोले है भारत में खद्यानों के अंतरगत आने वाले पूल छेतर के 47% भाग पर चावल की खेती की जाती है भारत में मुख्य खाट खसल चावल है भारत विशु का 21.7% चावल उत्वादन करता है अब देखो लिखो अगला देश में गेहुं के उत्वादन में उत्तर परदेश का पर्थम अस्थान है जबकि प्रती हेक्टियर उत्वादन में लिखना ऐसे पंजाब का पर्थम अस्थान है जबकि प्रती हेक्टियर उत्वादन में पंजाब का अस्थान प्रत्थम है प्रतू चावल की तुलना में गेहुं का उत्वादन अत्यधिक बिर्धी हुई लिखो खरित क्रांती का सबसे अधिक प्रभाव गेहुं आउट चावल की किर्शी पर परा है प्रतू प्रतू चावल की तुलना में गेहुं के उत्वादन में अत्यधिक बिर्धी हुई है लिखो भारत में भारत में हरित क्रांती के जनक हरित क्रांती लाने का स्रे पहले लिखो भारत में हरित क्रांती लाने का स्रे डौक्टर मेस्जा स्वामी नाथन इस्वामी नाथन को जाता है हरित क्रांती की सुरुवात है euros पुली सोग सरसट और सट किसी भी में हुई उनीसोग सरसट और सट में हुई थीक है आग दो भारत में स्वेट करांती के जनक डाक्टर बी कुरियन को माना जाता है भारत में स्वेट करांती के जनक डाक्टर बी कुरियन को माना जाता है लिखो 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 अरे सुन रहे हो यह सर्थ लिखो भारत उर्बरक उतपादन एवं उपभोव उतपादन मतलब हुआ प्रोडक्शन प्रोडक्शन प्रोड़क्शन अं उपभोव वा कंजप्शन कि कितना उप्योग करता है तो लिखो कितना कंजप्शन कर रहे है भारत उर्बरक उतपादन एवं उपभोग में अब बीच्व विषे वो क्या जी बोल लेगों बुलिए गए भारत उर्बरक ₌उथ उतपादन एवं उपभोग में विस्व में अफ्थान पर है जबकि चीन एवं अमेरिका करम्सा पहले बात करंदे पर भारत पुटबरक उतपादन बहोग में विस्व में तीसरे अस्थान पर है फलों एवम सब्जियों के उतपादन में भारत का अस्थान विस्व में दूसरा है फ़नों एवं सब्जियों के उत्पादन में भारत का अस्थान विश्व में दूसरा है हलो जी सर जी सर जी सर देखो आम केला चीकू कटे निम्बू काजू काली मिर्च खटा निम्बू खटा निम्बू कटा हो खटे निम्बू ओके सर नार्याल अद रक खल्दी के उत्पादन में भारत का स्थान 20 में पहला है अब कि इतना बच्छा हुआ है सर अब बड़ी के धर ज्यादा उप्य बना होता है करनाटक करनाटक सुपारी एवं कॉफी का सबसे वरा उत्पादक राज है सबसे अधिक मात्रा में के सर सबसे अधिक मात्रा में के सर जम्मू का सबसे प्राप कुछता है राजस्थान को से लिखवा रहे थे क्या राजस्थान को से लिखवा रहे थे आप वार गोंद का सबसे बरा रा उत्पादक राज है अब यहां से इंपोर्टन अब यहां से जो भी है जो जो आपके एक्जाम में सिधा ठक्राएगा सिधा ठक्राएगा अपके एक्जाम इसलिए यहां से अब चतना लरका है सो अब यहां से अब यहां से अब यहां से दू दूसे तीन तीन से चार अभी तो तिन तीन घंटा है क्या पुए बात नहीं यह से यह से लिखो रीत्मों के अधार पर फसलों का बर्गी करण अभी तो इंपोर्टेंट अब चलाएंगे अब यहां तक नाटक आपके आवाज नहीं आ रही है सबसे आधिक आधिक पर जम्मो का सुरुम होता है कि अधार पर फसलों का बर्गी करण लिखो रवी की फसल नहीं दोगे नोर्स किसी को नहीं देंगे सर नोर्स दिया जाता है जी नोर्स हम सब बहुत कोई मांगता है सबसे बढ़िया और जो बोलेंग को साथ कोई पुछम नहीं करेगा कि अब लिखो रवी की फसल या अक्टूबर नवंबर में तो कम रहेगा या तुम रात हराम किये हो कोई सुत्तल है अतना मेहनत से लिखे हो यह कुट में पीडियाप में देख लेगा निकलवा लेगा अशन ना क्योरे हो जाए तोरे नहोंगे लिखो रवी की फसल या अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अपरेल में काट ली जाती है है अज़ा कितना पेज़ुगा हो गए सबसे इंपरेल में प्रेल में काट ली जाती है इसकी मुख्य फसले हैं सबसे इंपोर्टेंट यह हूं जो चना मटर सरसो आलू हमरे वजबारता रिटर्न होता है अब भी भाई बोल ले हैं हमरे वजबारी टर्न किसी होने लगा राही तराई मर्सो सरसो लेको खरीब फसल है खरीब फसल यह जून जुलाई में बोई जाती है कि रभी भाई लिख नहीं रहेंगे पक्का हम आपको बता रहेंगे अब दो दो अधा है सरशबस्य पैकेम्रा का आप निख रहे था नग कना हम लेख रहे हैं सरा जब काषटा थारा ब्तियास अब मोड़ीशकम entire उनकी इसी यह को हम ब्रां अपको प्रवाइब प्रवाइब गए अरे सर्फ बएक कहा है सब आधे खुईलर का लिख रहा है कि दोगी वी लिख रहा है कि वी लिख रहा है और बाकी सब सूत गया लगता है कि अजिए है धेक है भीड़े की सर्फ भैक केसे होगा मुं कौने थमाज नहीं आ रहा है उपर में जाई उपर में जाई यह और जाये लोल का वेसा कैसे अपने जरा में रहे को बताना इस अपर जो माईक का अपसन है एरफोन का अपसन है उद्धरी उसके बगल में इसके साहिल राज ये कितना जवर्दस्त सेटप खाइश्टा देखो आठें राजका बताओ वाई बाए बाए वाइ सक्सेस तुम्हारी कदम तुने में भेरी टो रखियों सब्सरेश्टा कामी सब्सरेश्टा कामी सब्सरेश्टा इस उसल्ग के अफ़ों तर्माइक पर जाईए नहाथ शुआए शुआ है वाध देखुए तमसे लरका है वो फ सब्सक्राइब जाए लगाए लिए गवाइब चेक वह इसे चेक होगा है एक में देखते हैं एक सब पढ़ रहा है अच्छा होरीजिंटल में चेंज होगा एक सकेंड एक सब्सक्राइब देखो तो अच्छा कि है कि दिशी है देखो आप रॉटेश्ण पाई हो गए स्पिकर्टिया वह सब्सक्राइब देखो है इह पर लाते है इसका इसका बंद कर देखो इह पर ला दिया लाटए है बड़ा कि बड़ा मैनत हो रहा है सो और निकलना चाहिए अच्छा पिरमीट सुनी का है तो इसको पीन करें सर, now you can check my notes, hello कहा है सरा सत्यम भाई का देखो सत्यम भाई का देखो आगया यह आपका ही चलगा है ना अगया सकेंपर यह सर बताओ यह सुंदर, सुंदर, सुंदर देखो इसके साहिन आज में निकालेगो इसके साहिए का देखो देखो वाई भाई वाः रही और देखां में विकास का दिखाते ہے देखो यह विकास का है यह देखो आभिने कुमार शींग का देखो यह वाला है तर्खा ताम हो गया सर उसका पान प्रशाद है द्यादिया बना लिये हो अधित्या अपनी खें हो यज और दिखा हो है किसका है अधित्या का गोई लेका किना चुन दर लिखता है सब्सक्रास पर तो कि इस लिए नहीं हो रहा था क्या हम परोजेंटल फून नहीं की हुए थे है पर रहा है इसका अमिस सुनी का देखो अब सब का सब का सब बजना पर रहा है यह सब यह सब सिस्टम देख रहे हो सिस्टम कितना टॉप क्लास का सिस्टम है यह सर लाइव चेक हो गया कौन पढ़ रहा है को नहीं यह सर अरे मुदा ठीफ मेरे साथ रहोगे तो बहुत हो सियार विद्ध खरीफ फसल में कहा तक लास्ट लिखे हो अरे थांक्यों यह जो तूने बता दिया मेरे को क्या लिखे हो अब यह स्टार्टी की है सर खरीफ फसल लिके नहीं यह जून जुलाई में बोई जाती है और नवंबर दिसंबर में काट ली जाती है इसकी मुझा हम रहा इतने लरका चाहिए सही हम दिल से बता है हमको इतना ही लरका चाहिए पैसा का जो अलग सिस्टम में वह अलग है वागे हम परहाने का इच्छा इतने लरका लुए इस से ज्यादा लरका लोगए हम लोग अलग करना जैसे देखोगे न अच्छे अच्छे कोचिंग में ऐसा ही होता है तो लोग काम अलग एक गुरूब बनादेंगे जरूर बनाएंगे कल नाम अंति में लिखो नाम अंति में बता देना यह जून जुलाई में बोई जाती है और नमबर दिसंबर में कात ली जाती है इसकी मुखे फसले हैं मुखे फसले जरूर याद करना धान गन्ना गन्ना धान गन्ना तिलहन जुआर बाजरा मक्का अरहर कपास मुंखली मंडवा तिल सोया बीर लिख लो धान गन्ना तिलहन बाजरा मक्का अरहर कपास लिख जोवार और जोवार दूसरा अलग अलग होता है सर दोनों जोवार जोव यह क्यों होता है कि जोवज़ अलग लग होता है जोव रसर खड़ीप पसल चीक ना और जो है सिर्द आपको अब देखें से जोव तक धान के साहता है सर्थ जान नहीं सर जो लिखो गर्मा पसंद गर्मा पसंद लिखो या मैं जून में बोई जाती है या मैं जून में बोई जाती है एक दिन ऐसे ही करो कि पूरा मैत करेंगे इसे तो उसका बहुत अप्रेक्टिस किये हैं यह करेंगे हम लेके आएंगे कोईशन तरह तरह का पूरी रात बैट के एक कोईशन बनाएगे अलो क्लास कर रही हो कौन है अन्नू से पूछ रहे हैं सर्थ कौन है अन्नू नाम की तो कोई है यह नहीं नहीं ना कर रही हूं ना कर रही हो इंगे रहे हैं यह मैं जुन में बोई जाती है और जुलाई माई-जुन में बोई जाती है और जुलाई-अगस्ट में काट ली जाती है ठीक है यह सर्थ और आगे आजाओ आगे आजाओ अब दिखो जनवस्थान भारत में सचाइई इसको उठा लेते हैं ऐसे ही खनीonstran साधान उठा लोते हैं इसमें फांसर नहीं है क्या है फशल खत्ब तर्क गरमा फचल का मुख्र फचले क्या होगा जूट इसमें सब्सक्राइब मक्का जुआज अच्छ लिखो तो एक चीज़ लिखो तो लिखो तो लिखो भारत में सिचाई इसकुष इंपोर्टेंट इच्छ वनेगा लिखो भारत में सिचाई जो छोरेंगे कि एक पॉइंट पत्रेंगे कि राथ है अपनी पूरी को भारत में सिचाई लिखो इसक चोरो क्या बिज़े सिचाई इसक चोरो इसक चोरो ठीको भारत में भारत में भारत में सुध बोए गये छेतर के लगवाग 33% भाग पर सिचाई की सुवधा उपलब है भारत में सुध बोए गये छेतर के लगवाग 33% भाग पर सिचाई की सुवधा उपलब है भारत में सुध बोए गये छेतर के लगवाग 33% भाग पर सिचाई की सुवधा उपलब है तीस पेज हो जाएगा ना तम तुम्हें स्कूर देगे ठीक जब तक खतों में बचाई परिवाहन है और खनीज भी नहीं होगा 25 तब हो जागा पूरा इसको खतम करने के बाद इकोनॉमिक्स खतम कर देंगे ये सर्व क्या दिकत है जालू कर देंगे आतर इकनॉमिक्स दो ही दिन होगा उसके बाद तो खतम ही हो जाएगा ना अब तो अभी यह जाएगा इकनॉमिक्स खतम पॉलिटिक खतम कर देंगे दूब जब पॉलिटिक खतम हो जाएगा ना तो कि शुद्ब बाद मुझा और नलकूप भारत में सिचाई का पर्मुक्स आधन है बर्तमान समय में बर्तमान समय में कुवा और नल्कूप बरतमान समय में कुवा और नल्कूप भारत में सिचाई का पर्मुक साधन है ठीक है आगे लिखाओ आगे लिखाते हैं लिखो आगे प्राई दीपिय भारत में सिचाई का पर्मुक साधन तलाब है तलाब द्वारा सरवादिक सिचाई तमिलाडू राज में की जाती है ठीक है कि यह सब्सक्राइब है कि यह सब्सक्राइब भारत के उद्योग अंतिम टॉपिक नहीं भारत का पड़िवहन बरहामा नमबर कि रहामा जनगन ना और उसके बाद कहानी खता बाकी सब्सक्राइब इसमें लिखा दिया है सब्सक्राइब नहीं बंगर विफवास्था कि खतम को और जनगन्ना हो गया है सब्सक्राइब बहुत आब काई कि जागे थे सबसे जादा दूख पांडे को होगा सब्सक्राइब कर देंगे नोट्स नहीं देंगे उनको पता है उनका प्रूलम इसे नहीं कर रहे है कर देंगे उसको मत देना किसी कांडे जीक तो जैवे करेगा अब से कहना वह बहुत ही करता है उसको लगठा है कि ग्यानू नहीं अब श्रीव लड़का अब से कमशना कितना सब्सक्राइब नोट्स मंगा था अब श्रीव दिन से लगतार कॉल और मेसेज्ज भी कर रहे है सर अब भारत के उद्योग सब सोया होगा मन से सोगा जाएगा तो बोलेंगे कि आपका पूरा जोग्रफी खताम हो गया सब को सौट मार देगा है अम रात में प्रेसेज कर देंगे जार्श चालिस बुल्ट का जड़का लगेगा एक हो गया लव इसपात उद्योग भारत में पहला लव इसपात का रखाना पहला लिखो भारत के उद्योग में लव इसपात उद्योग लिखो देश में पहला लव भारत में पहला लव इसपात का रखाना अठारा सो चोहतर इसव्योग में बराकर नती के किनारे कुल्टी नामक अस्थान पर कुल्टी नामक अस्थान पर बंगाल आईरन वर्क्स बी आई डवलू बंगाल आईरन वर्क्स के रूप में अस्थापित किया गया था भारत में पहला लव इसपात का रखाना अठारा सो चोहतर इसवी में बराकर बराकर नती के किनारे कुल्टी नामक अस्थान पर बंगाल आईरन वर्क्स के रूप में अस्थापित किया गया था कुल्टी नामक अस्थान पर अस्थापित किया गया कुल्टी नामक अस्थान पर बंगाल आईरन वर्क्स के रूप में अस्थापित किया गया एक लिखो देश के सबसे पहला बरे पैमाने का कार खाना अच्छा दो जो डेली नहीं पढ़ता होगा उसके पेरेंट्स तो आज देख रहे होंगे वरा कूस होंगे कि चलो बेटा आज दात्रत हर पर रहा है पर कुछ नहीं नॉर्मल है इसके कुछ बोलते हैं नहीं जिसका नहीं देखते होंगे पढ़ते होंगे वहां चुदी पहर रहा होगा तो अहां सर वह बहुत कुस होंगे देश में सर्थ मेरी मम्मी से आपकी वारे को बोट रही थी क्या देखो कि अच्छ जो अभी ते बच्चा का स्लेवस खतम करवाने पड़ो लिखो बोल रहे देख में कि सबसे पहला बरे पहमाने का अध्यव बात बता देना वाम डेस में सबसे पहला बरे पहमाने कासा थोधा ततकालीन बिहार राज में स्वर्ण रेखा नदी की घाटी में साक्ची अब साक्ची मत लिख देना है मैं जोनी वाला साक्ची है साक्ची नामकस्थान पर जमसेद जी ताटा द्वारा अस्थापित किया गया था ठीक है अब उतना नहीं देखना है उतना ज़्यादा से ज़्यादा नहीं लंबल लंबल कोई पंदा नहीं है लिखो ने शुत्ति बस्त उद्योग सुती बस दूसरा मैं लिखो सुत़् कि बस उद्योग अधूनिक धंग से सूती वर्षती पहली मिल के स्थापना 1818 इस्वी में पुलकता के समीट फोर्ट गलास्टर में की गई थी अधूनिक धंग से सूती वर्षती पहली मिल के स्थापना 1818 इस्वी में पुलकता के समीट फोर्ट गलास्टर खोल्ट गलास्टर खोल्ट गलास्टर में की गई थी परंतु या असफल रही तिको किंतु या असफल रही थी आधूनिक धंग से सूती बस्र की पहली मिल की अस्थापना 1818 इस्वी में पुलकत्ता के सम्हीत खोल्ट गलास्टर में की गई थी लिखा दिये आगे देखो खोल्ट गलास्टर में की गई थी परंतु या क्या असफल रही परंतु या असफल रही अब लिखो सबसे पहला सफल आधूनिक सूती कपरा कार खाना सबसे पहला सफल आधूनिक सूती कपरा कार खाना 1854 इस्वी में बंबय में कवा सजी डावर द्वारा कवा सजी लिखना कवा सजी आधूनिक सूती कपरा कार खाना 1854 इस्वी में बंबय में कवा सजी अधूनिक सूती कपरा कार खाना अब लिखो यहां से लिखो मुंबय को मुंबय को मुंबय को भारत के सूती बस्त्रों की रर्धानी के उपनाम से जाना जाता है देखो कभी नहीं हम पढ़ा रहे हैं तो हम ऑनलाइन नहीं पढ़ा रहे हैं तुम नोग गोल रहे हैं इसलिए मैं पढ़ा रहा हूं बोलना जिकिन बंद कर दोगे विन प्लाश्ट अब खुद नहीं पढ़ा पाएंगे एग गंटे में निन दाएगा आपको क्या अब नहीं पढ़ा पेंगे था बीन बुले ऐसे एग अगंटा के अंदर आपको इपुद दिन दाएगा ने कर आई और श्मरा जाकर मोटर चालू करना पड़ेगा और यहां अनीचे भूत रहता है हम जा नहीं सब्सक्राइब कर मोटर भाई को लगा जाईए तो सब्सक्राइब उनकुल ढटने लगता है आजाओ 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 लिखे कि मुंबाई को भारत के शूपी बश्त्रों की रलधानी के उपनाम से जाना जाता है जाए कगरान कुल को करन को उत्तर भारत का मैंचेस्टर कहा जाता और वैसे मैंचेस्टर मैंचेस्टर इसे लिखना यह किसका प्रश्ट लिख नहीं अब लिखो अहमदाबाद को इस अब जयानते हो इस अब एस्टेटिक मुझी आज़गा यह संभव है अहमदा भाद को अब बोलें कि अब तुम लोगों कभी निन खतम हो जाओगा नहीं आरहा है यह जो टाइम होता है ना बारा से यह निन का टाइम होता है ज़िए एक तक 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 तुम जग है तक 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 चौत ज़ग जाओ गये अक दिन ज्याद़ लेट तक सुए रहोगे मम्मी पापा अगलियाएंगे तुमको भी अगलियाएंगे हमको अम्दाबाद को भारत का मैं तो सिर्फ गाली खाऊंगा तुमको मारो खा जाओगे वुष्टर कहा जाता है अब का पता हुँ तो सो गया हुँ उनको का पता कि बेटा रात बर पढ़ाई कर रहा था चलो फिर भी सुए पारज उठाएंगे पढ़ता है लिखो लिखो रोजगार प्रदान करने की जरिष्टी से बहुत अंदर अंदर तकम बात की लिखवा रहा है रोजगार प्रदान करने की दरिष्टी से किर्शी के बाद बस्त उद्योग दूसरा सब्चेवराज शेतर है तुम लोग पर मोटी नहीं करते हो मेरे को तो क्या करेगा तर मेरे दर पर मेरे दर पर पट्री में तो लगाते हैं है एक भाई है जो स्पोर्टीव है कि आपको इंस्ट्राग्रम कमें कि आता आप लिए लगाएं लिए अच्छा वो बलाप फोट्वा में देखो जो चसम्मा पहन के खरीते हीरो यह से लगाएं तो बहुत सब्सक्राइब लगर देश्राइब लगर देश्राइब कि ए अच्छा ओ को लागाएं था था हुआ है 2006 सुन्दार थाधा दूहजार शच्ट्रा वाले सट्रा निखे सर्चा ओर्टो था कि दूंडária की तो पॉट्वा था साधी वाराम जाते हैं तो तैयार बार पढ़ी कम हते हैं अब बहिया कुछ तरिन पहें लिए तरिने मन्नों करता है कि उत्वाल मूँ कान तेरा करते हैं तो खीचवा लेते हैं कि खीच देता है सब खीच देता है तो अच्छा लगता तो अस्टेटस भी लगा देते हैं सर मेरी बैटरी खतम हो रही है, क्या कि बैटरी खतम हो रही है, चार्ज करों लिखो सुने का रेसा के नाम से मसुहूर जूट के रेसों से सुने का रेषा के नाम से मसुहूर जूट के रेषों से समानों का निर्वान करने में भारत को विस्व में पर्थम अस्थान प्राप्थ है तो दिखो पहले बोले का सुने का रेषा किसको कहा जाता है तो जूट को ठीक है गुल्डन फाइवर किसको तो जूट को तो सुने का रेषा के नाम से मसुहूर जूट के रेषों से समानों का निर्वान करने में भारत को विस्व में पर्थम अस्थान प्राप्थ है फिर से बोले सुने का रिषा के नाम से मसुगूर जूब के रिषों से समानों का निर्मान करने में भारत को भारत को भारत को भी सुमे पर्थम अस्थान प्राप्त है इसका पहला कारखाना कुलकत्ता के समीद रिस्रा नामकस्थान पर 1855 इसमी में लगाया गया था इसका पहला कारखाना कुलकत्ता के समीद रिस्रा रिष्रा नामकस्थान पर रिष्रा नामकस्थान पर अठारा सो पच्पन अधारा सो पच्पन इस भी में लगाया गया अगला लिखो भारत यही जंदी खत्म हो जाएगा इक खत्म पहला के बाद परिवहन एक अंतिम बचेगा तुम लोग को जन गन्ना परहा ही दिये हैं इसको थोड़ देंगे बन जीन अवियारं थोड़ा सा बता देंगे कुछ अभियम करवाही दिये हैं अब कहानी जन जात्म ए यारी तो कहानी खत्म हो गया तुम्हारा भारत कि वरी भारत प्रसेंट जूट को सवानों का निर्मान करता है और दूसरा सबसे बधात देश भारत भारत विश्व के 25 परसेंट जूब के समानों का निर्मान करता है और दूसरा बरा निल्यातक राष्ट है या देश है लिखो अगला अगला लिखो इंपोर्टेंट है चुनी उडियोग भी हार सुरे लेगे मजा रहा पर देगे यह सिर्व तीन दिन के सुटी का कसर जो आप लोग अधा निकाल दियें चलते हां सरतीन घंटा अह लगता तरो कि कौन बोला था कि सार ईसी बोलते हैं ना होगा कलास और हमी बोले थे यह हैं यहीं है और हमें थे विव्यावी जबेवा है लिखो अभी के बचल है कैस्ट वह है जी सर जब कोई बोला कि नहीं होगा कि लास्ताब भी सिग्मा रूल दिखा दिये ना तुर्ण सिग्मा रूल दिखा दिये बिल्कुं सही बहुत अच्छी बात अपने अब देखो बाइस अब यू लगा इस वर बढ़ गया आप इसेसे अनल तुर्ण सथी पर हैंश्रा कि लगाता नहीं सपना देने वाली है पर यहीं सम्हान हुआ हैंब लगा आ यहीं श्यक्रारे लेगा करेए aya no जो कौम बोलता है उसको आप समझते हैं कि पढ़ना ही बला नहीं तो बला बात हो गया डोन्ट जजस बुगवाइट सकोवर वही बला बात हो गया वहीं सिग्मारीन बहुत देखते हो बहुत सिग्मारीन को देख रहे हो तुम इधर सुई टिव सौर्स में भारत में आधूनिक चीनी उद्योग की सुरुआत 1903 इस्वी में विहार में पहली चीनी मिल की अस्थापना के साथ होई भारत में आधूनिक चीनी उद्योग की सुरुआत 1903 इस्वी में विहार में पहली चीनी मिल की अस्थापना के साथ होई अब लिखो भारत में अधूनिक चीनी उद्योग की शुरुवात 1903 इसवी में बिहार 1903 1903 इसवी में बिहार में पहली चीनी मिल की स्थापना के साथ हुई बिहार में कहां कहां चीनी मिल था डालमिया नगर किसके लिए बिक्षा थे तो चीनी मिल की उप्सके लिए लिख लेना बिहार का तो तीन लिख asks आज I haven't a चाहर जादा है कि नहीं की डालमिया नगर है यह चीनी उज्योप के लिए है मुझपर नगर दर्भंगा चंपारल जो लोग 20 लड़कियो कौन-खौन से धिश्टिक से हो जाने मुझपरभूर मुझापरबुर सार आदित्यक्रिश्न मुझापरबुर अभने हाजी पूर आपके बगल में बैताली हाजी पूर अधित्या वेस्ट चंपारन वाँ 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 तो मेरी आवाज महां पहुंच रही यह वेस्ट अभन विल्कुन सार अमिक्स नहीं छपरा से अल्सू अजिपूर देखो हाजी पूर का दो दो परोसे मिल्टा जिव्या सर मेरा घर हाजी पूर में परफिय बेगुस रही मिलाते हैं पापा का यहां पिटाल सफर यह से तब हाजे पुट के बार अच्छा राट आगे प्रगति की होर आगे बताते चलो आउर सब्टों आप लोग माइक कौन करकर के सर अगल्या जिला से हैं जहानाबाद से सर मंटू कुमार जहानाबाद सर पुर्निया जिला से कौन पुर्निया से हैं कोमल सि सबसे ज्यादा कोन सब्जेक्ट के लिए सब अपलाई किया है सब्जेक्ट सब्जेक्ट बीए में कौन सब्जेक्ट इस चीनियों द्योग के लिए ठीक है और फिर गोपाल गंज है नरकटिया गंज है यह सब चंपारान कि जब नाम तुम पहरे देखें न तुम लगा कि पूछते हैं कि हम अभी तो इंट्रेक्ट करने मनता है यह घंटा का क्लास लेते हैं क्या उसने बत्याएं क्या उसमें बुले एक घंटा क्लाइए ते मेरा फॉर्म अबलाई किया थे रभी शीषा उध्वंग में हाजिपूर सबसे आगे है अब है अब ही मेरे जिला से सब के तरफ लीची जाएगा देखना कि मारे दर सकेरा जाएगा देखना कि मेरे तरफ से कुछ नहीं जाएगा देखना विष्व में सबसे पहले आधूनिक रूप से सिमेंट का निर्मान अठारासू चोविस इसवी में ब्रिटें के पोल्ट लेंड नामक अस्थान पर किया गया था लिखो विष्व में सबसे पहले आधूनिक रूप से विश्व में सबसे पहले आद्वनिक रूप से सिमेंट का निर्मान 1824 इसी में विल्टेन के पोर्ट लेंड तुम लोग टिक टोक बनाते हों हम देखते हैं पोर्ट लेंड नामकस्थान पर किया गया था अधेन करेंडस अब लोग नाते हैं अधुर्त मैं प्रव्य खाइब बाड़ंक थृटकिन का पर दिस थे खाया अधुनिक थे खाया ěुर्ट में दॅनिक दहन सुनित पर दोगल सर्व कनके ङलिद क्रिछ लेंड है वो बंद हुआ उसका चार को भाई आगे इंटीव सोट्स में इंटाग्राम रिल्स कि माउजी जोसी तिक्की देते वनों से भारत में अधूनिक धंग से सिमेंट बनाने का पहला कार खाना कि 1904 में मद्राश में लगाया गया था जो असफल रहा भारत में अधूनिक धंग से सब्सक्राइब पूछेगा लिख लो ना इस बोरा बोरा बन जाएगा तो पूछ लेगा भारत में अधूनिक धंग से सिमेंट बनाने का पहला का खाना अब लिखो 1912-13 की अबधी में इंडियन सिमेंट कंपणी लिमिटेड द्वारा इंडियन सिमेंट कंपणी लिमिटेड द्वारा हैं कि बोजी कलास करने आ रहा है कि सरसर वह में पैटरी लोग है ना मैं दूसरे अकाउंट से जोईन कर रहा हूं अच्छा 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 आप हैं प्लीज उसको इनकर दीजे देखे कि एक बज़ को 25 तुन रहात तुमें खोना रहा है आप आपको सब्सक्राइब दिया मदराज के कर खाने के बाद 1912 की अब्धी में 1912 की अब्धी में इंडियन सिमेंट कंपणी लिम्टे द्वारा गुजरात के पूरबंदर नामक अश्थान पर कार खाने के इस्थापना की गई ठीक हैं तहां पहली बार सफल रूप से अब्धर में जहां M.G. Gandhi, Mahatma Gandhi, जहां जना मुझी अथे तरे सरु से इन आपने आ है यहां अ है जा मैं जुमेरे लिए तो हो गया सब हो गया लिखो कागज उद्योग अगला लिखो कागज उद्योग कागज उद्योग है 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 यह सब्सक्राइब करने का बेट कर रहे हो तो फिर इन मज़ा नहीं आए है हां मज़ा नहीं आएगा इस बाज उसों की खतम क्यों करना देखो फिर हम लोग पढ़ेंगे रेलेवे का तुरा सा देख लेंगे तो फिर जंगना तो पढ़ाई दियां बस इक तो पढ़ना जूड़ी हो नहीं कागज उद्योग इसक्ष्ट तो देख लेते हैं आज आज तुम्हारे लिए प्रोब्लम है इसलिए इसक्ष्ट किस लिकवाद है कागज का पहला सफल का खाना अथासो उनासी 1879 अथासो उनासी में लखनव में लगाया गया यहां से कुछ कुछ इंप्रेंट थे बताते हैं बस रसानी को रुबग जर्मान जल्यान निर्वान बाई सवाल उसको बनाने का इच्छा करेगा ना वह बना देगा और आप दोनों जो हैं तीनों-चारों वो लोग एकदम खरी रहे हैं इसमें भी हो जाएगा पीड़ुसी में भी आपके पिताजी के पास पैसा है पीड़ुसी में चले जाएगा मध्य पर्देश के नेपा नगर में अखवारी कागज हलो अखवारी कागज तथा हो संगावाद में नोट छापने के कागज नोट छापने के कागज बनाने का सरकारी कार खाना है अब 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 आजाओ विहार में कहा कहा होता है पतना पतना ब्राउनी और समस्ति पूर अब आजाओ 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 लिखो रेल उपकरन उद्धियोग अगला लिखो रेल उपकरन उद्धियोग अंति वह तुम्हारा खतम करती है तुम्हें इसको करते हैं थोरा सा प्रिवहन देखना परेगा अच्छे से इसको दिखाने के बाद तुम्हारा खतम होके और कुछ देख लेंगे हलका हलका तुम्हारा इंप्वर्टेंट हो या लिखो रेल उपकरन उद्धियोग अब कितना प्येज़ हुआ तुम लोग का कि एक स्केंड देख रहे हैं तोला कि सर फंद्रा सार है फंद्रा इस नहीं पूरा सर प्राहेंगे एकनौमिक भी अगराइट कि शुद ये गहुआ कि एक चालीश हुआ है ना अभी कितना देर कलास हुआ है कितने बजे एक जक्स कितने बजे हम द्वाइन किया थे तर दर दस पैंटिस दस पैंटिस इन गंटा में बातचित के दौरान बोर्डिंग नहीं लगा सर नहीं लगा ना कि मजा आगे से लिए पूर इंट्रेस्टिंग उल्टा इंट्रेस्टिंग हो गया थे अधिक दॉस नीस में दीया थे दस तीस तक हम ज्वाइन किया हूंगा सुनीश में लिंगे सार रेल यह जान उद्योग अ अ अ अ अ अ लिखो कि चित्रन जन लिखो चित्रन जन लिखो चित्रन जन रेल के इंजन बनाने का सबसे पुराना कार खाना है चित्रन जन कहां है आपका पक्ष मंगाल चित्रन जन चित्रन जन रेल के इंजन बनाने का सबसे पुराना कार खाना है ठीक है डीजल से चलने वाले इंगन का निर्वान बारा नसी में होता है जैसे तुम कर लिए ने कलास बोलते बोलते लाइब में अब बोल नहीं पाते है न तुम टाइप करने का होता तुम नहीं कर पाते है यह से चलने वाले इंगनों का निर्मान बारा नसी में होता है अब लिखो आगे विहार के मढ़ावरा इंपोर्टेंट अच्परसा देखो मढ़ावरा लिख दिये देखो बिहार के मढ़ावरा में डीजल इंजन वा मध्यपूरा में विद्धूत इंजन कर खाना लगाया जा रहा है बिहार के मढ़ावरा में डीजल इंजन वा मध्यपूरा में विद्धूत इंजन कर खाना लगाया जा रहा है पंजाब के कपूर्थल्ला में देखते हो ट्रेन पर जाते होगे तो लिखा रहता हो दा कपूर्थल्ला तो मैं चरहवानी तक मैं टरेन पर नहीं चड़ा हूं पर पढ़ रहा हूं अब है पर रहा हूं नहीं तक मैं चड़ा नहीं पर दो तरला बस पर भी नहीं चड़ा इसेंगों सब्सक्राय नहीं आपको मैं रहा हूं नहीं प्राघंबिक भारत में जी रहा है तो थो फी सेमिघ्रस रहे हैं इसलिट मेरे लिकाइए अब हमें वाक से रहों नहीं चाथ हैं लिए सब्सक्राइए टाइगा तो यह थे और गजुद आए तो पटना की जन्देने लिए इसे बहुत है नाइट से प्रेंड के पास रहे के पादल हो गया है इंट्रीकल को स्थापना की गई है कि कि अगे आगे आ जाओ अले पंजाब के कपूर को कपूर्थ हुआ में अब आजाओ आजाओ एक पर एक हमरे पास लड़का है कि आज आजाओ लिखो भारत में कोई बहाँ उद्योग आपका होगी है यहां पर खटर लास्ट आपिक वेचा है भारत में कोई लोगा है इपर लोगे कितना टाइम हुआ है अगर्श के पैंतालसे मिनट दुआ है यह तेन बजने का वाथ है इस तीन बजने को बात है इस तुल आपका मुश्च इस फरक पड़ता है कौन्टिटी से नहे है और क्वालिटी सी मिले तो क्या गिए इसे कवालिटी प्लस क्वान क्हति है , कोई दिक्तक्त नहीं foreign कि वाइलिटी तो में आउल क्या चाहिए बताओ तुम वह से इंपर तुम क्या करों कि उसरे बेश्ट है टीक है फो तुम सब्सक्राइश लुसेंज तो 35% लिखवा ही दिये क्वालिटी तो दौसी है रहे है सर तौम वह भी बीपी थी का या यूपी से यूपी से यूपी त है बस बस ऐसर वही बात वह में विदियो अम्रा गाम नहीं वाई लेश्ट है वो वीडियों हमभी देखे तो पूरा सांतीस हैं ऐसरी आफ और गिलास दे पानिया दे रहा है न बस बस पानि आपानी है यूपीस्ए पानी दिटा पानी है कि आक डिने चुनिलाध तरवा कि तरवाद इसमें आके निम्मक भोल ना देखा लिए उन्टा करकों की हार द्रोगा भी प्यस्थी जे साथ अन्ठामन दसम्लोव अन्ठानवे लाख किलो मेटर का सरक मेट बरके तो अब इसमें अब इसमें की फोड़े लाइन है कि गाउँ वाला भी सब्सक्राइब जिसमें राश्टीय राजमार्ग राज राजमार्ग और पहला लिखो पहला लिखो राश्टीय राजमार्ग अब देखो भूरिंग जैसा मत भूआ अब लगेगा तो लगेगा तो लगेगा तो फिरू लगेगा वूगा इसा तो फिर कभी नहीं पड़ पाएंगे तेरा इसा नहीं होड़ा है तर अच्छा लग रहा है लिखो राष्टिय राजमार्ग लिखो इसके निर्मान इसके निर्मान प्रबंधन एवं रख रखाव की जिम्मेदारी भारत सरकार द्वाया निभाई जाती है यह संपूर्ण देश के सरकों की कुल लंबाई का लगवग दो परसेंट है दो परसेंट है उसके लंबाई का दो परसेंट है राजमार्ग आपका है आगे आजाओ आगे आजाओ बरतमान समय में निको बरतमान समय में भारत का सबसे लंबा राश्की राजमार्ग है इन एच चौवालीस इन एच चौवालीस बरतमान समय में बरतमान समय में भारत का सबसे लंबा राश्की राजमार्ग है इन एच च सब्सक्राइब नाम है नहीं कि इन चौवार्ष या देखो लिखो श्री ना कहां से कहां तक जाती है कश्मी से कन्या को लिखो नहीं चौवार्ष नीचे लिखना है यह जैवत मेर्स से आंतरीक देख्याफ कृस्मिर मंठीय भाणतों कश्मेट मेर्स कसण मेरग्णिया कुमारी आ व हला फोलेशन मेरख्यो systयां इसा उइन प्रस रणीजा-इज्ञा-फॉल्व्स आगे आजाओं देखो पुराना राष्टिय राजमार्ग संच्छा एक और दो को समलित रूप से जीटी रोड कहा जाता है पुराना राष्टिय राजमार्ग पुराना ओल्ड नेशनल हाइवे संच्छा वन एंटू को पुराना राष्टिय राजमार्ग संच्छा एक और दो को समलित रूप से ग्रेंट रैंक रोड कहा जाता है हम पहले बोले था नग सब मेरे पे हैं हम चाहेंगे तो कोर्स दू दिन में एक सिसके खतम कर देंगे पहलिए बोले थे बात तो तुम लोग रहा गए थे तो क्या गम है प्यारे बात चाहिए नहीं बूले हम जेटी रोट का निर्मान सेर सासूरी सब्सक्रां कर वाग है ना सर निर्मान कर वायए ता मरमत नहीं कर वायगा त鬼 क्रावन में कि बारत का सबसे छोटा राजमार्ग अच्बुमटर शबसे छोटा टारा और इनेच पांसो एक्सो नोका भारत का सबसे छोटा राजमार्ग राष्टी राजमार्ग एनेच 118 और एनेच 548 है एनेच 118 यह सिद्धी अठाव एक सोठाव और 500 548 एनेच 118 जो है इसके नीचे लिखना जहार खड़ और एनेच पान्सो अर्टालीच जो है महराष्ट्र महरास्ट्र महरास्ट्र अ और लिखो जो जो है इसना ऊवरूर्नीं चत्रभुजि योजना इंपॉर्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट महरत लिए प Kerry लिघ्ट ये अ impe कि इंगलिस में क्या तो वो इते हैं है कि सिर्फ को नहीं प्रेसेंट है उसको हम बात में सन्वर्ट कर लेते हैं जो विचारों महानगर को मिला नहीं का लिखो लिखो स्वर्निंग चत्रभूज योजना के अंतरगात नहीं कि जळिघोल योजना के अंतरगात पाँच आठ सोच्यालिस फाइव एट फोर गिखो सिच्व फाँचा आठ सोच्यालिस चार महानगरों धिल्ली, भूंबय, शिन्याई ब कुलकत्ता को जोरा गया गोल्डेन कोरेलेटरल हाँ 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 होई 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 है स्वर्नीम क्योत्रभुज योजना के अंतरगत अंतरगत पांच अजार आट सो किलो मेटर लंबे राष्टी राजमाज द्वारा कोईशन पूछेगा द्वारा चार महानगरों दिल्ली, भूंबय, शिन्याई ब कुलकत्ता को जोरा गया ठीक है आगे आजाओ रुग गया सर रुग गया है रुग गया है इस अड़ ठीक है लिखो राज जी राजमार्ग लिखो राज जी राजमार्ग राज जी राजमार्ग लिखो इसके नीचे लिखो ऐसे करके इसका निर्मान एवम रख रखाव इसका निर्मान एवम रख रखाव इसका निर्मान एवम रख रखाव की जिम्मेदारी राज सरकार की होती है इसका निर्मान एवम रख रखाव की जिम्मेबारी राज सरकार की होती है ठीक है राजियों के राजमार्ग की लंबाई बर्तमान में एक लाख चपन हजार छो सो चौरानवे किलो मिटर है लिख जते हैं एक लाख चपन हजार छो सो चौरानवे किलो मिटर है लिखो राजियों में सरक मार्ग की लंबाई में पर्थम अस्थान राजियों में सरक मार्ग की लंबाई में पर्थम अस्थान महराष्ट का है लिखो अगला माल परिवहन का लगभग 65% और यात्री परिवहन का लगभग 80% 80% सरको से ही होता है अब आजाओ तुम लोग सर एक बार और बुलिएगा माल परिवहन का लगभग 65% और यात्री परिवहन का लगभग 80% सरको से ही होता है आजाओ लिखो अब की बार लिखो तुम लोग रेल परिवहन फिल्परीवन परोगे में थाके नहीं हो नहीं सर बिलकुल नहीं क्या परीवान कोड़ेंगे रियल्थे सथ्या भाय भी नहीं किया हुआन वार किया कर दो किया हुआ था रिख याद गिन तो नहीं है जाता है अभी तो बाहर जाया कहीं तब ना जाएगे इन तो कैसे लास बगेरा बिल्कुर इतना में उमर में बताओ हम तुम्हाले एंसी से सेंथ में आयतें से स्ट्विल्स में आपके पास जीवन तो इसी करती है अब एक डूड़ तो इन्नों ने किये नहीं अधर मीटाहिए और इसे अटवाइज चले नाव सुने हैं आगी आजूं तो तुम्हारे प्रइस तो तुम्हारे भेज़ेंगे भी फिर नहीं आकर लेक्ट हैं ने जहीं तुम्हारे प्रेंट्स वह भेज़ूए अधर्यावाद जाम देने के कि अब बताएचेश्व पाहँ भर देते हैं सेंटर अम नब अब पार आ खूमने की भूहने पर अगल से नहीं देगा के पोच्छा के नाम पर जरूर देगा हम भर देते थे हम कलकता घुमे सेंटर के नाफ को कलकता बरानशी वहल सफिर हैद्राबाद चंडीगर अब एक दिन जाएनगे राची के नेमी धारतिये रेल एसिया की दूसरी सबसे बड़ी नेड़िक है वा सौ खेर व्यक्षा है विश्या है शर्वी जाएंगे पर जाएंगे कहाँ यही समय पोश्ट तो सेन पड़ता है ना इस या की दूसरी सबसे बड़ी नेटवर्क है हाटिये रेल एसिया की दूसरी सबसे बड़ी नेटवर्क है इसको जाना था देखो बहाना की चल गया भारत में स्वर्पर्थम रेल वेवस्ता की सुरुआत् एप्रेयल अठारसो तिरपन में मुंबई से थाने मुंबाई से खाने 34 किलो मीटर 34 किलो मीटर के बीच प्रारम्ब हुई 34 किलो मीटर की प्रारम्ब हुई ठीक है लिखो भारतिय रेलवे बोर्ड की अस्थापना भारतिय रेलवे बोर्ड की अस्थापना भारतिय रेलवे बोर्ड की अस्थापना उनिशो पांच में की गई आजओ आजओ देश में सबसे लंबी दूरी तई करने वाली रेलगारी विवेक एक्सप्रेस है डेश में सबसे लंबी दूरी तई करने वाली रेलगारी विवेक एक्सप्रेस है जो डिवुगद से कन्या कुमारी जाती है सबसे लंबी दूरी जाने वाली ही तो है कि सब्सक्राइब कहा है आपका असम्भ से कन्या कुमारी तर्मिन लाड़ू लिख लिए ये सब्सक्राइब देशे चार हजार देशे शीयासी किलो मेटर ठीक है अब लिखो जब छोड़ो लिखो नई दिल्ली से हजरत निजाम अदीन हजरत निजाम अदीन नई दिल्ली के नई दिल्ली के हजरत निजाम अदीन भा आगरा कैंट अस्टेशन के वीच पांच अप्रेल 2016 से चलाई गई गतिमान एक्सप्रेस देश में सरवाधिक गती से चलने वाली रिलगारी है नई दिल्ली के हजरत निजाम अदीन भा आगरा कैंट अस्टेशन के वीच पांच अप्रेश से चलाई गई कचिमान एक्सप्रेस देश में सरवाधी कटी से चले बाली इलगारी आई तो यह विए यह दो अवा जो यह तो फिरी शो जो मढई नियुदे ओर कि विर्ष गर्ण युद शोग्ड़िव खो इस ओर आगेर चला जूमत विसेंज जूली लिग और अधर लिगो बिजली से चलने वाली पर्थम सवारी गारी डेकेन कुईन थी जो बंबई एम उने के मद चली थी बिजली से चलने वाली पर्थम सवारी गारी डेकेन कुईन थी जो बंबई एम पूने के मद चली थी एक जून उनीशो तीज आगे आजाओ लिखो भारत और पाकिस्तान के इंपोर्टेंट प्रेम से यही है सबसे जाते वाला समझोटा प्रेम आज और कि लिखो लिखो भारत और पकिस्तान के बीच चलने वाली समझोटा एक्स प्रेश्ट बंड़कटि Reese मज़का है डिक बहद्रों पाकिस्तान के बीच चलने वाली जोटा एक्स्प्रेश वाजाеш tidy सम्झोता एक्सप्रेस लहौर अटारी के मद्ध लहावर और अटारी लहौर पतिस्तार में अटारी इंडिया में लहौर अटारी के मद्ध एवं थार एक्सप्रेस मुना बाओ जो है आपका बारमेर आश्थाद में और खोकरा पार खोकरा पार सिंद्ध के मद्ध चलती है भारत और पकिस्तान के बीच चलने वाली सम्झोता एक्सप्रेस लहौर अटारी के मद्ध एवं थार एक्सप्रेस मुना बाओ बारमत लेखना खोकरा पार खोकरा आप लिखते दिखाते हैं साइड़ में है पर हो हुआ है खोकरा पार है खोकरा पार हुआ होखार पार है तो छिंद के मद्ध चलती है कि आ कि है कि आजाओ कि मैंने मेट्रो लेल छोगो कि खतम करो यह लगवा कि आजाओ लिखो बायू परिबहन बायू परिबहन बायू परिबहन लिख लिए यह से लिख लिए लिखो बायू परिबहन बायू परिबहन की सुरुवात भारत में बायू परिबहन की सुरुवात 1911 इस्डी में हुई भारत में बायू परिबहन की सुरुवात 1911 इस्डी में हुई जब इलाहाबाद से नाइनी के बीच विश्व की पर्थम विमान डाक सेवा का प्रिबान किया गया जब लावाद से नाइनी के बीच तरा आप बोले थे एक बज़े के बाद नीम नहीं आता हाथ नीम थोड़े आ रहा है कुछ वरा रहा है इलाहाबास से नाइनी के बीच विश्व की सेर पर्थम पिमान डाक सेवा का प्रिबान किया गया हम लोग करने पूरा गया हो गया हो गया हो गया है बहुत बज़ना बात आजाओ आजाओ लिखो इस अब लिखवाद ही अच्छे ना इंद्रा गांदी हवाइटा करा है जल्प परिबहाद लेखो अब लिखो बायु परिबहाद गया जल्प परिबहाद ही जल्प परिबहाद लिखो जल परिवह निख लिए है ये सरींगें यह परिवहान न निंए ये परिवहान नदीयं नहरों एवाम झीलों के द्वारा होता है यह परिवहान नदियों नहरों एवं जीलों के द्वारा होता है बोलता है जो परिवहान नदियों नहरों जीलों के द्वारा सो क्या कहते है उसे आंतरिक जलमार्ग कहते है ठीक है अब देखो आगा जाओ देखो सामुद्रिक जलमार्ग सामुद्रिक जलमार्ग पर समुद्र बढ़े सामुद्रिक हाँ विस लर्का है अभी चाहिए अभी 200 के 200 रहा जाएगा कौन भागा कोई की नहीं भागा पर फिर फिर पांच वोटे अधारा लर्का मतलब की कितना भागा टोटन पांच कोई सब्सक्राइब कर दो परसेंट बच रहा है सर लाइट नहीं है बारी सब्सक्राइब तो दस बसे लाइट नहीं है समुद्रिक जल मार्ग भारत की लगवाग भारत की लगवाग पचातर सो संतामन किलोमीटर लंबी समुद्री रेखा है भारत की लगवाग पचातर सो सत्रा किलोमीटर लंबी समुद्री रेखा है भारत में भारत में बारा बरे भारत में बारा बरे और फुरा साव भी तुम पढ़ लोग में तुम्हारा ही जोगा भी पतव हो जागा भारत में बारा बरे लगवाग दो सो छोटे पतन हैं बारा भारत में बारा बरे बारा बरे और लगवग दो सुख थोटे पंदद है पंदरगाः बंदरगाः बोट जनगनना लिक्वादियाना इस तरना पूरा हो चुका है सरबढ़िया एक खत्म हो करने लिए हो ऐसे आप उन्य सब्सक्राव को तन्र होगया है अधाम पर सब्सक्राविए ह बाताये थे जारखन्द बहुआ मुगनी जक्ता जक्ती हाँ हाँ अब नगबा नगनी अब लिको जानते हो कितना एकनोमिक्स चार क्लास अभी बहुत अभी थो घंटा करा देजिएगा ना तर चार बजे तक तो को जाएगा बस क्या अफिर परल करवा दीजिएगा उसके बाद दो दील में कर लेंगा पाली असरो बॉलिटी अदेगा नहीं सरो करो जाएगी पॉलिटी नहीं सर्भी अव्या नहीं समय स्था। कि अगर अगर एक नोमेक्स पुलेटी सब्जक्ट है तब वही होगा तब वही होगा तब वही होगा तरादिस्टे का वही करवाई तराज पूरा पूर्सी खतं कर तुम आरे पास चार गंटा है तराज गंटा कराई दिन बर तक बैठ रहेंगा आपको सब्सक्राइब अब फिर चार पे लेप्टोप को अब फिर पानी पीए तुम लेगा तुम लोग तुम लोग पांच में तुम लेकर रहना पड़ेगा त थारा लड़का के थारा लड़का रहो पॉलिटी खतम करते हैं चीवजे तकाई इस लगो चालू किजेगा कलास तन गांद रोटी खाले ते दूद रोटी खाले थे तुम लेटें थे लिए ना सब्सक्राइब भागना नहीं पाने पीकर सब्सक्राइब करते हैं मेरा बैटरी आपको हम देदेंगे तो सब्सक्राइब हो जाएंगे तो सब्सक्राइब हाँ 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 हो जाना अरे जो दोटीस में तुम खाओ तो तक ठीक हम दूद रोटी खा रहें अब तुम लोग जाना मत हों हम हैं हम हैं हम दूद रोटी खाले नहीं जा रहें बोलते रहें हैं ऐसा नहीं कि लेट जाना लेट जाओगे तो नींद आ जाई कि अश्र बैठें रहो आप अब कि अच्छा नहीं लम्बे दूरी के लिए लम्बी दूरी के लिए सबसे सस्ता जो है वह रेल है दो मिनट में हम दी आते हैं पानी लीट तो वाम में बचे हैं झाल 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 आगे तुम लोग उननीस एक कौन भाग दिया ये सर बैटरी बाला झाल झाल एसए अ लस Imma एक किनिया अमी का सब्सक्रिटर dotरो निकन interfering ंईइ Mango को सबंगे यक्रुटर यचिनिए यक्राल यच्रण ढीटिया ऍब हल फिहerson सुमन यइट यझेकल यज वेच्छ ते gonna be the Titans व्यट सर ऐक कर्या on theQคट यज तिह dollars र यजर झालन कर लिद्कर यजर Allah जो एक टेंडेंस वरा है कैसर नहीं जो दो में टूगे ना सब्सक्राइब खारा है तो मजे से खाओ अब आज जा रही है कि प्रोब्लम हो रही है वाज आज यह जा रहा है मखई करोटी है कि गेहों के तो है पिए लोग पने पीकर मकई को होता था और मजा था कभी कौई हो कभी क्या रोज कहते दो भी मशला मकाई का चाओल का आंट गहों कश्बता कख गई है बच्चे कम हो गए अरे यह जो गया है हुँ आएगा बीस में आएगा तरू कि अच्छा पहले इस बताओ कि भारतिय संब्लिधान में जो अंग्रियज लेकर आया उसको करते जाएं जो हमारा यह भारतिय संब्लिधान सभा से पढ़ाया कि अरे रहलेक्त चेक्ट क्या बोला गया रिगुलेटिंग एक्ट इल्टा बहला गया थो प्रहांना ही प्रेंगा उत्ते तो इंविलिशनों के आता है वो नए शरॉबाद में भी पढ़ा सकता है ना अरे नहीं स्टार्टिंग पॉइंग है लेकिन उसको बाद में भी पढ़ा जा सकता है अरे भाई ठीक है तुम कहीं ना इसन ले रहे हो सब फत्म हो जाएगा लिखो बात यहीं कव की शत्रा सो इसको बन करें जादा हला करता है इस में अपूरा पूरा इंडियान जोग्राफिय का सरे पूलिटीका नोट्स बनाया हुए है कि अधर जोग्रा की सब्सक्राइब लगा तका साथ कुझे के बाद दिक्कत नहीं होगा साथ वजी तक यह हुं खतम कर देंगा पूरा कि अधार दीजिए एक सकनल लोग यह बस दिख लेता है अठारा लोग है कि सब भाग गया कहा सब कुल कुल भागा है हम भी जा रहे हैं सर मेरा भी बैटरी नहीं है सर तो यहीं प्रॉप कर दो क्या नू सर नहीं सब्सक्राइब बढ़ाए सब्सक्राइब कोई नोट्स हम दे देंगे तो निकला है वो लोग बोला था कि थोड़े में आएंगे शार ने वाच चार कर प्यारा होगा सब्सक्राइब सब्सक्राइब देखो बात है जब 1757 कि लराई हुए 1764 का बकसर का यूद हुआ न तो उस समय अंग्रेज पावर में आ गया में पावर में तो आपका आया था सब्सक्राइब सब्सक्राइब पहले को अंग्रेज भारत में आया कि अग्रेज तो भारत करने बेपार करने के लिए तो इसमें रहा तरह चरा का वह नियम लेकर का आया तो पहला जो देखो पहला जो नियम था सब्सक्राइब करने के लिए हम बता रहें उजी बात को बता रहें कि 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट लिखेंग दो भारती सम्रिधान पहले लिखो उसके मेंचे लिखो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट लिटिंग एक्ट अब लिखो पहला लिखो इसमें इसमें पहला लिखो भारत में इस इंडिया कमपनी के कारियों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में भारत में इस इंडिया कमपनी के कारियों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में बिल्टीज सरकार त्वारा उठाया गया यह पहला कदम था देखो इसमें क्या हुआ कि कंट्रोल करना जैसे कि सरकार करने के लिए तो कोई भी चीज उसको नियम से चलाने के लिए या क्या-क्या उसका नियंतरन है नियंतर नियंतरन कर नैंडिया करने के लिए और नियंतर करने के लिए तो यह पहला कदम है तो बोलेगा कि बेटीज सरकार द्वारा इस्ट इंडिया कंपनी को नियमित और नियंत्रित करने के लिए पहला कदम कब उठाया गया तो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट तो लिखे तो यह वर्ड लिखे पुरा संटेंज यह फ़र लिक लिए पुरा अब इसके द्वारा परसासन की नीव रखी पैसे जैसे की महदरास था ठीर आपका क्या था कलकत्ता था तीन भो था तो केंद्रिय कहने का मतलब पहले क्या था कि मदरास का अला कलकत्ता का अला बोंबे का अला तो केंद्रिय कहने का मतलब हुआ केंद्रिय कहने का मतलब हुआ कि सब को तीनों को मिला कर एक मालिक जैसे अब यह से संसद है संसद के मोधी जी है तो पूरे जो जो जितने भी हमारे एठाइस राज्य है तो उनको चला कौन रहा है अब देखो विशेश्टाएं इस रेगुलेटिंग आगया तो इसकी तो इहां पर लोग को लिखना विशेश्टाएं अब इस अधिनियम के द्वारा इस अधिनियम द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जन्रल पद नाम दिया गया तो इस लिखो अब की बार इस एक्ट के तहत बनने वाला पर्थम गवर्नल जनरल इस एक्ट के तहत बनने वाला पर्थम लॉर्ड वारेन हैंस्टिंग थे लॉर्ड बारेन हैंस्टिंग थे अब लिखो अगला लिखो इस अधिनियम के अंतरगत इस अधिनियम के अंतरगत अंतरगत इस अधिनियम के अंतरगत अंतर एंतर गात इसा अधिनियम के अंतर गात कलकत्ता में 1774 इस्वी 1767 1774 इस्वी में एक उच्चतम नियाले की या स्थापना की गई उच्चतम नियाले की 744 में उच्तम नहीं याले कि ये स्थाफना की गई इसके पर्थब मुख्य निया यज इसके पर्थब मुख्य द्या ती सर ईली जाह इंपे सर नाम क्या है सर एलि जाँ एली सजर एली समृतर ओर लिडन सर सर एली जाँ इंपेट सर एली जाँ इंपेट ठीक्ए सर एली जाँ इंपेट थे अब आगी आजाओ अब आजाओ एक टोप सेटलमेंट नहीं हाटाओ लिखो अगला अगला लिखो उसक्ते बाद दिखो अगला लिखो अगला लिखो तुम लो 1784 का PITS India Act लिखो 1784 84 का तो बोलेगा PITS India Act को आया तो 1784 1784 इसवी का PITS India Act बीशलर का फिर हो गया ना था रहे हैं यह सर्व आगे है सर्व आँ सर्व बोला था ना कि तरा रहे हैं तो तो सर्व आगया तो 1784 का 1784 का PITS India Act PITS India Act लिखो 1784 का PITS India खत्मे करवा देगा सर्थ यह सर्व PITS India Act इस एक्त के द्वारा इस एक्त के द्वारा दोहरे परसासन का प्रारंब हुआ कोई दिन उठेगा तो मैं सच कर देना कि क्लास अभी भी चल रही है ज्वाइन कर सकते हो पूरी राट कर दो कि क्लास चल रही है कोई भी ज्वाइन अभी रात के द्वारा अभी रात के द्वाइन अर्हाई बज रहे हैं क्लास चल रही है जिसका भी नीन फुले वो ज्वाइन कर जा रहा है परहेगा का समझेगा इस एक्ट के द्वारा दोहरे प्रसाशन का प्रारंब हुआ 1784 में दोहरे प्रसाशन का प्रारंब हुआ पहला लिखो ए नंबर एक नंबर में Board of Directors जब पिट्स इंडिया एक 1784 में आया तो दोहरे प्रसाशन के व्यवस्था की गई Board of Directors ने नियुस्था ये क्या था ये आपका था बैपारीक माम्मू券र बोर्ड की गै़िया था पूरी कु आई स्ट्रमि क्याहें था दोहरे व्यूंग बाुट बढ़ी आया था क्यमिÓ चै essay पो तेलब가 ये इस सफर ये दोहरे लिए सांग हूं में ये सजरोन तो आइप बोड़ आइग्द song मामलो वैपारिक मामलो के लिए क्षाई का कर एक लिए मामलो के लिए मारिक मामलो अन्य के लिए आफ दूसरा वोड़ आफ कंट्रोलन अच्छे से बोल्ट दिखाई दे रहा है यह सर दिखाई दे रहा है यह सर दिखाई दे रहा है अब बैटरी भी तुम लोग कर सम लेखा के लिए राजनीतिक मामलों के लिए राजनीतिक मामलों के लिए ठीक है और फिर देखो हो गया 1784 का इंडिया एक्ता गया अब आया अब आया कि 1793 का चार्टर अधिनियम इसके बाद आया 1793 का चार्टर अधिनियम हो भी हम लोग पढ़ते हैं कि 1793 और 1893 का इंपोर्टेंट नहीं है इसमें एक जो भारतिय राजस्य में से विवस्था देने की गई बेतन जो होगा सरकारी करमचारियों को बेतन जो है भारतिय राजस्य में से देने की विवस्था की गई 1793 के चार्टर अधिनियम में ही आए साथ 1793 का चार्टर अधिनियम लिकलो नहीं एक सब्सक्राइब को लिखना है यह सब देखो यह सब रूल आ रहे थे इसके द्वारा नियंतरन बोर्ड के सदस्यों नियंतरन बोर्ड के सदस्यों तथा करमचारियों के बेतन को भार्टिये राजस में से देने की विवस्था की गई अभी देखो अभी पुलिस बगेरा को बेतन कैसे मिलता है राशपती को बेतन कैसे मिलता है यह संचित खाता सब्सक्राइब हम लोग का पैसा होता है तो वही है कि बेतनादी को भार्टिये रा पिछले साल के यूपीस प्रेड़ पूछा था तो यह बहुत इंपोटेंट है अब देखो लिखो इसके द्वारा नंबर एक में इसके द्वारा कमपनी के वैपारिक अधिकार पूर्णता समाप्त कर दिये गए जो देखो जो कमपनी भारत में वैपार करने के लिए आई छी उसके वही खतम कर दिया गया एब आफा सो तिर्श का चार्टर अदिनियम आया तो जो कंपणी सिर्फ यहां वेपार करने आई थी यह वह वेपार नहीं करेंगी हम खतम कर दिया गया अब कंपणी अब दूसरा नमबर लिखो वेपारी अधिकार को पुर्णता समाप्त कर दिये गए लिखो दूसरा नंबर अब कंपनी का कारी अब कंपनी का कारी बिटी सरकार की ओर से मात्र भारत का सासन करना रह गया अब कंपनी के बैपारिक अधिकार कर दिये गए किस अधिवन हो तो 823 के चार्टर अधिनियम यह बूलेगा कुश्चन के अथाजो त्यतिस के चार्टर अधिनियम में इन ग्यूद्धी से कंपनी का बिटी सरकार का भारत पर क्या अधिकार आदि, क्या, तो फिस सब्सक्रेश करना का, सासन करने का रह गया जिवारत कहा जाने ही गुष लॉट वीलियम genocide कर भाइध के अफस्क्रा सकति गवेरण जनरल के अब अब को भारत में दास पड़्ठा को वीधु भिधी विरुद्ध मत्बन नियम के खिलाप भारत में दास पर्था को विधी विरुद घोसित कर दिया गया तथा 1844 इस्वी में उसका अनमोलन कर दिया गया ठीक है? ठीक है? आगा बने? यस सर यस इस अनमन का भारा सासन अधिनिया अठारा सो अनमन का अधारा सो अनमन का आई बस थोरा साथ यह सब परहाने के बात भारतिय अम लोग समझी दान सर आठार सो शिर्वण बने पड़ाया है ठीक है पुझन मावा कुछ ना हुआ है है शर फिर पांसर शो अनमन का भारत अधिनिया यह बढ़ा बात गवाए तो यह सर अब लिखेंखोंखोंखोंखोंखोंखोंखोंखोंख पंप्रोंखोंखोंखोंख कराउन के हाथ में सौपा गया भारत का साथन कराउन मतलब इस समय जो महरानी थी उसको ना यह महाराजा तो लिखो भारत का साथन कंपनी से लेकर ब्रिटीज कराउन के हाथ में सौपा गया इस अधिनियम की विश्यस्ता है कि पहला कि भारत का साथन कंपनी से लेकर ब्रिटीज क्राउन के हाथ में सौपा गया अब दूसरा लिखो अहां ही बताते हैं दूसरा लिखो मुगल समराग के पद को समाथ कर दिया गया मुगल समराग के पद को समाथ कर दिया गया अब लिखो भारत के गवर्णा जनरल का नाम बदल कर भारत के विश्यस्ता है गेवर्नर जनर्ल का नाम बदलकर ब़ाई सराय को झात वाई तो श्रॉआ कर दिया गया अता इस ऒंब के लॉट कर निंग ऑन जन मेर्जान आओ फर्ट समया सार्ट समय जयन ताइस और आगे आजाओ सेर्ट डवल गवे वाहँ इपन्ट्रोल उसन्ट जा गया गोडवरभ कॉला को नियुक्टर ट्रेक्टर इसे जुट आफ तर बोड और्ट्र बॉर्ट अच्ट्रों-च्रॉर्ण एंद कौट अफ एरेक्टर्स बोर्ड ऑफ कंच्रोल जो और प्रक्रेन लक्स्मी तान्ष कॉन पढ़े हुए है अच्छा तो फिर ठीक है तुम लिखे लोग और डायरेक्टर और बोर्ड और कंट्रोलर को बोर्ड कोट यह की बर्ड ले लिया होगा उनुग अगे लिखो आगे लिखो तुम लोग कितने लरके हो बीस के बीस हो भी यह से लिखो यह बनाया गया ऑफिस बनाया किया उसको शुरूब यह सबसे इंपोर्टेंट यह बहुत इंपोर्टेंट है इस अजया है यहां पर नहीं वह लग बात है लेकिन यह बहुत इंपोर्टेंट था वह बड़ी एक लिए यह से यह पर के लिए हम लोग पर रहे हैं आज आज आजाओ यह एक नमर में तो बिल्कुल नहीं आएगा आगे आजाओ दिखो अगर अगर अठारा सो बानवे इस वी का भारत परिसत अद्नियम अठारा इंडिया कांसल लेको तुम यह बात लोग समझ जाओ कि हम पढ़ रहे हैं कि भारतिय संविधान का विकास बोर नहीं को था तो तो अजादी के बाद होता ना उस पहरें अंग्रेज अपने अपने निया सांस को चलाने के लिए जैसे अभी भी इस एपने के लिए मोदीजी तरह-तरह के नियम लाता हैं तो उस सेमें ऑंग्रेजट कौन-कौन सा नियम हाया उस नियम को हम लोग पढ़ रहे हैं घ्सको यह पढ़ते हैं ना-टोकि उस समय ना इकज्जिवाट प्रतियच चुनाव परणाली की शुरुवात हुई तो इसमें लिखो पहला नमबर आप प्रतियच चुनाव परणाली की शुरुवात हुई लिखो उनिश्चो नौव इसमें घार्त परिस्द अधिनयं इसके मारले मिन्टो सुधार यही बूछले थे कि मारलो सेग्रेटरी था और मिन्टो वाइस रह था अब इसमें पहला लिखना कि पहली बार मुस्लिम समुदाई के लिए पिर्थक परती निजितुब चैसे हमार प्रते निजितुब किसको करते है की जैसे हमारा प्रते निजितु कोन होगा हमारे नुमीदवार नुमीदवार निजित है उबक सैसा उसका प्रिद्व का उपबंद किया गया इसके अंतरगात इसके अंतरगात मुस्लीम सदस्यों का चुनाव इसके अंतरगात मुस्लीम सदस्यों का चुनाव मुस्लीम मतदाता ही कर सकते थे इसके अंतरगात मुस्लीम सदस्यों का चुनाव मुसलिम मतदाता ही कर सकते थे. के के भार्तियों को भर्तियों को भार्त सचीव ऑफर कारी कार्णी परिसादों में नित्वी की गई. कि भार्तियों को बोलेगा भार्तियों को भार्तियों सचीव और गवर्नर जनरल की कारिकार्निक परिशदों की निफ्ति की गई कि आगे आजाओ है लिखो मनिस वाला ज़ंदों कि यह वाला काते थे हैं उनिससो नो इसी आंए उनीससो नो इस्वी में लड मार्ले इंगलेंड में भारत राज़ सचीब थे उनिसो नौ में उनिसो नौ में निसो नौ में आज आज नहीं आ रहा है अपको क्या बोले नहीं रहा है बोली नहीं उनिसो नौ में लौड मारले इंगलेंड में भारत के राज सक्षीव थे और लौड मिन्टो भारत के बाई सराई ठीके अब लिखो अगला अगला लिखो उनिसो निस इसवी का भारत सासन अत्मियम एगदम पॉइंट बाई पॉइंट एगदम पेराग्राफ बाई पेराग्राफ लिखो जा रहे हो ना यस सर्ब बोले रहे हैं कि सर बाई सराय मतलब जिसु सा वर्क क्या था 害 ठायवा Mayor कि अपसणों कारै ऑसफिर कांुं आज निहें ले समide सी काईयों को संचालन करना देश के तरГ को तरह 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 थे राजवार्थ मने यदम मने निस इसको ट्म मानने ना सब्सक्व नहीं नहींगेंगा मुदाहरन के रूप में दिया औरूर रिप्रेजेंटेटेटिव होता है किसी कंट्री का कौन राजदूत ना प्रति नीधी रेट प्रेजेंटेटेव यह से लिखो उनीच का भालग सासन अधिलियम मांटेगी उचेंस फोड़ सुधार इंपोर्टेंट है यह संद नीच किस कि अधिन है कि इतना प्रेज हुआ यह सर नहीं एक रहा है बिलुपूल नहीं प्रेज बात बोले बोलिये नहीं कि तर बेरे दुस्रे उन्हें की बैटरी बहुत लोग रही है शर पेरी चार गंटे से मोबाईल देख रहे हैं तो सर मैं पुलता हुआ सा करके और रख देते देखो नए खटम कर देते हैं उसके बाद खटम कर दें नहीं आरे लेकिर मेरी आखे दरख कर रही है इतना मुबाईल को कम देखो नब वाइल को कम देखो तुम ब्रैटनेस पर तो नचिक रही है अब दिस्प्लेय भी आफ कर दिये हैं सिर्फ सूनकर लिख रहे हैं हाँ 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 दो परसेंट पर तो ठीका है सर कब सट डाउन होजे पता नहीं चलो चलो लिखवाते हैं जल्दी जल्दी 1919 इष्विका भारसासर अधिन्यम दिखो मां टेगुव चेम्स फोड लिखो मां टेगूँ महाप एक मां आधान तवरगी न बाला टे टेगईव मां टेग्यव चेम्स फोड एतना जुनून है तुम लोगों करा हैं चेम्स फोड सुधार इतना जुमून से तीन साला उड़ रहा जाओगे तो इसमें लिखो लिखो केंद्र में केंद्र में दिव सदनात्मक्द दिव सदनात्मक्द केंद्र में दिव सदनात्मक्द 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 दिव सदन थी राज परशब के सदस्ट्रों की संख्या साथ थी और उसका फिक्स नहीं था अब देखो कि थोड़ो इस अब अब आगया जाओ इसमें तो था मौंट गे एक विजना में बहुत तो इंपोर्टन है सर इसमें था सर जो प्रोवेंशियल था ना उसो दो सब्सक्राइब बाटिया जाए एक ट्रांसफर सब्जेक्ट है और एक रिजर्व सब्जेक्ट है पतना अंदर जाएगा पुलतता है नहीं जाएगा आगे आगे लिखो एक लिखो इसने इसने संप्रदाइत अधार पर सिखों भार्तिय इसायों एक इंपोटेंट है अपर हाउस लुवर हाउस इसमें आया था इसके बाद देखो इस वह फुरा सा है 1935 वाला उसके बाद तुम रोग जो कहोगे सो करेंगे पहले परिष्मा को इतना ही परेगा तुम रोगों को इसने शंप्रदाइक अधार पर सिखों भार्तिय इसायों आंगल भार्तियों और इरोक्यों के लिए भी फिर्थक निरवाचन के सिधान्त को बिश्थारित कर दिया इसन परिश्थारित कर दिया ठीक है और अगला अगला मॉंटेग्यू चेंश्पोट सुधार मॉंटेग्यू मॉंटेग्यू चेंश्पोट सुधार द्वारा भारत में पहली बार मॉंटेग्यू चेंश्पोट सुधार मॉंटेग्यू चेंश्पोट सुधार द्वारा भारत में पहली बार मॉंटेग्यू चेंश्पोट सुधार मॉंटेग्यू चेंश्पोट सुधार मॉंटेग्य द्धान मंते लाइड जार्ज था तर्ट नोग लिख लिए होगे तर्ट हुआ थी इस तर्ट प्रटिस पेज प्रटिस पेज स्टेश तर्टिस प्लस हो गया है 25 पेज में दूर है जाइब आप यह एक है फालस 22 से तर्ट तर्ट गिन नहीं रहे है अब बिल्कुल नहीं एक है लोगा था तरह पहले बोले था नहीं कर वाएंगे लिए लिए वोल दी होंगे सब्सक्राइब नहीं नहीं किया ना कल रुएगा भारी रुएगा 1935 इस्वी का भारत शासन अधिनियम 1935 बिशारा को देदेंगे रिकोडिंग यह तो अधिन है नहीं देखिए आप वह नहीं देखिए और रिकोडिंग दे दिया ना रिकोडिंग नहीं देख सकता न इतना देड़ सम्भभी नहीं है जिखे लग कुछ है ना बोल बोल कर लिख रहो ना इससे नहीं लिखो रिकोर्डिंग देखने सरकर प्रेदेन होगा वो ठख जाएगा आधा इंटर्वेश सुन्चूल के सब्सक्राबाद करेगा या साइमन कमिनीशन की रिपोर्ट पर अधारित था उनिस लिखो 1935 का भारत शासन अधिनियम 1935 का लिखो 1935 का बस इसके बाद एक और है 1935 का भारत शासन अधिनियम लिखो या साइमन कमिनीशन की रिपोर्ट पर अधारित था या साइमन कमिनीशन की रिपोर्ट पर अधारित था 1935 बहुत इंपोर्टेंट है भीवी आई लिजना 1935 इसवी के अधिनियम में 321 अनू छेड और 10 अनू सूचियां थी 1935 इसवी के अधिनियम में 1935 इसवी के अधिनियम में 10 से बारा बारा से तीन तीन दू पांच कितना गंटा सारे चार गंटा हुआ थी ना इस लिखो 1935 इसवी के अधिनियम में 321 अनू छेड और 10 अनू सूचियां थी ठीक है आगे देखो इतना अंदर वाली बात हम नहीं बेचेंगे लिखो इसके अंतरगत इसके अंतरगत देश की मुद्रा इसके अंतरगत देश की मुद्रा और साख पर नियंतरन के लिए भारतीय रिजर्ब बैंक की अस्थापना की गई इसके अंतरगत देश की मुद्रा और साख पर नियंतरन के लिए भारतीय रिजर्ब बैंक की अस्थापना की गई आगे इसमें लिखो इसके त्वारा बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया त्यकिंग अए चल रहा है ये सर अगे आज़ा इसने मत अधिकार का विस्तार किया लगभग 10% जन्षंख्या को मत अधिकार मिल गया कि आगे आजाओ आगे आजाओ लिखो 1947 कि स्वी का भारतिय सुतंतरताद सब्सक्राइब यह वारा लाज चाहिए और उसके बाद तुम लों को कोई दिखते नहीं इस विटीश संसद में विटीश संसद में विटीश संसद में चार जूलाई विटीश संसद में विटीश संसद में चार जूलाई 247 को भारतिय सुतंतरता अधिनियम परस्टाबित किया गया जो 18 जुलाई 247 को स्रीक्रित हो गया स्रीक्रित ऐसे लिखो स्रीक्रित इस अधिनियम में 20 धराय थी इस अधिनियम में 20 धराय थी पहला इसमें लिखना पहला लिखना पहला तुम लोग लिखो दो अधिराज्यों की अस्थापना दो अधिराज्यों की अस्थापना इन्डियान परिस्तान दो अधिराज्यों की अस्थापना कि इस अब खेल नहीं है कि एक हो कि 1935 के भारतिय सासन अधिनियम द्वारा 1935 के भारतिय सासन अधिनियम द्वारा सासन जब तक सम्विधान समाद्वारा नया सम्विधान बनकर सासन जब तक सम्विधान समाद्वारा नया सम्विधान बनकर फियार नहीं किया जाता है तब तक उस समय 1935 के भारतिय सासन अधिनियम द्वारा ही सासन होगा अई кिल के भार्तिय शाष्न अधिनियम द्वारा शाष्न जब तक सम्विधान सभा द्वारा नए शम्विधान बनकर त्यार नहीं किया जाता है तब तक उस समय 1935 के भार्तिय साष्न अधिनियम द्वारा ही सासन होगा बाकी कल पर हाएंगे तुम्हें भारतिय सम्झिधान सभा जिसको हम दोस से तीन प्लाद में पुरा अच्छे से खतन करेंगे ठीक है तीन बज गया यस सर तीन बज गया हां बुलने भाई अरै